जिस किताब की समरी मैं आप लोगों को सुनाने वाला हूँ उसका नाम है द Art Of Happiness और इसे लिखा है हावर्ड सी कटलर जी ने और इनकी कॉन्वर्जेशंस जो हैं वो हुई हैं his holiness the Dalai Lama के साथ। अब जरा हम बात करते हैं उस सीक्रेट की। यार देखो, हमारे जो राइटर भाई साहब है ना, यानी हावर्ड जी जो हैं, वो बिलोंग करते हैं वेस्टर्न कल्चर को, वेस्टर्न इन्फ्लुएंस को, वेस्टर्न एजुकेशन के थ्रू वो पले बढ़े और उसी के साथ वो पेशे से एक जाने माने साइकेट्रिस्ट हैं। वहीं पे उनकी मुलाकात होती है दलाई लामा जी से, जो कि ईस्टर्न इन्फ्लुएंस में और ईस्टर्न एजुकेशन में उनकी अपब्रिंगिंग हुई और पेशे से वो एक जाने माने मॉन्क हैं। ये वेस्टर्न साइकेट्रिस्ट जब एक ईस्टर्न मॉन्क से मिलता है ना, तो कई सारी बातों पे डिसएग्रीमेंट्स होती हैं। यार मेरे हिसाब से तो हैप्पीनेस का ये मतलब है, नहीं मेरे हिसाब से हैप्पीनेस का ये मतलब है। हैप्पीनेस का असली मतलब क्या है वो विथ टाइम इस किताब में हमें समझ में आने लगता है। दलाई लामा जी ने जब अपने जवाब दिए तो उन्होंने बिल्कुल ऐसा नहीं कहा कि बस जो ईस्टर्न कॉन्सेप्ट है वही सही होता है, वेस्टर्न कॉन्सेप्ट जो है वो सही नहीं, बल्कि दोनों ने मिलकर एक बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्वर्सेशन करी और एक एंड रिजल्ट निकाला कि एक्चुअली में अगर हमें कोई चीज करनी है, हैप्पीनेस की तरफ बढ़ना है, तो हमारे स्टेप्स क्या होने चाहिए। अब देखिए, इस किताब के बारे में मैं बहुत कुछ आप लोगों को बताना चाहता हूं, लेकिन ट्रेलर मुझे इतना अलाउ नहीं करता, समय थोड़ा सा कम है, तो प्लीज यार जल्दी से, मतलब थोड़ा सा कुछ खाने वाने का अपने साथ में रख लीजिएगा, ईयरफोन्स हो तो बेस्ट है, नहीं तो स्पीकर में थोड़ा सा वॉल्यूम को तेज कर दीजिए। और जैसे ही सारी की सारी चीजें सेट हो जाएं, मैं यहां पे आपका इंतजार कर रहा हूं इस सफर को शुरू करने के लिए, तो आप मुझे अपना गाइड समझ लीजिए और आइए जानते हैं हमारे अगले एपिसोड में कि ये हैप्पीनेस दरअसल होता क्या है और इसको ढूंढने के लिए हमें किसी की ऐसे गुदगुदी करनी पड़ती है या फिर तरीका कुछ और है। वेल, आपका इंतजार रहेगा अगले एपिसोड में यहां कुकू एफएम पे। सुने जो मन चाहे। मेरा पर्सनली ये मानना है कि हम सबकी जो जिंदगी है उसका सिर्फ और सिर्फ एक ही पर्पस है, हम सब हैप्पीनेस को ढूंढ रहे हैं। देखो बात बहुत ही क्लियर है, आप किसी रिलीजन में मानते हो ना मानते हो, आप इस रिलीजन में मानते हो उस रिलीजन में मानते हो, at the end of the day हम सब अपनी जिंदगी में कुछ बेटर की तलाश में हैं। इसका मतलब हम ये बात क्लियरली कह सकते हैं कि हमारी जो जिंदगी का एक मोशन है, लाइक हम सब यू नो चलते हैं तो एक डायरेक्शन में चलते हैं ना, तो वैसे ही करके जब हमारी जिंदगी एक मोशन में आगे बढ़ती है तो वो मोशन टुवर्ड्स हैप्पीनेस ही है। जैसे कि जो फ्लावर्स होते हैं वो सूरज की तरफ जाते हैं, जो पेड़ पौधे होते हैं वो सूरज की तरफ उगते हैं, वैसे ही करके हमारी जो जिंदगी है वो हमारी जिंदगी का सूरज हैप्पीनेस को कंसिडर कर सकते हैं। लेकिन सवाल यहाँ पे ये उठता है कि ये जो हैप्पीनेस है वो हम सबके लिए एक रीजनेबल गोल है, एक अचीवेबल गोल है। मतलब हम सब अपनी जिंदगी में कैसे कैसे बैकग्राउंड से आते हैं, किसी किसी की जिंदगी में कैसी कैसी ट्रेजेडीज होती है, तो क्या हम सबका ये मानना कि हम सब हैप्पीनेस पा सकते हैं ये एक सच्ची बात है? क्या ये वाकई में पॉसिबल है?
यहाँ पे दलाई लामा जी एक आंसर देते हैं, बिल्कुल मैं ये मानता हूँ कि हैप्पीनेस बिल्कुल अचीवेबल है, चाहे आप कहीं से भी आते हो, और इसको अचीव करने के लिए आपको सिर्फ एक छोटा सा काम करना है, आपको अपने दिमाग को ट्रेन करना है। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं द दलाई लामा जी और हावर्ड सी कटलर की लिखी किताब द Art Of Happiness की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। अगर आपको इस किताब का इंट्रो याद हो तो मैंने कहा था कि हावर्ड जी जो हैं वो दरअसल एक साइकियाट्रिस्ट हैं। अब साइकियाट्रिस्ट जो होते हैं उनके सामने जब पेशेंट आता है तो पेशेंट का प्रॉब्लम सॉल्व करना या उसकी जिंदगी में जो भी प्रॉब्लम आ रही है, कॉन्फ्लिक्ट आ रही है, उसको सॉल्व करना उनका फाइनल गोल होता है। हैप्पीनेस गोल नहीं होता। वो पेशेंट हैप्पी हो रहा है नहीं हो रहा है, इससे एक साइकियाट्रिस्ट को कोई फर्क नहीं पड़ता, उसकी प्रॉब्लम सॉल्व होनी चाहिए, ये साइकियाट्रिस्ट का मेन काम होता है। तो यहाँ पर जब हमारे दलाई लामा जी ने कहा कि भाई आप ट्रेनिंग ऑफ माइंड से कर सकते हैं, तो वो पूछा यार ट्रेनिंग ऑफ माइंड से कैसे? तो यहाँ पे दलाई लामा जी ने खुद को क्लियर किया कि देखो जब मैं माइंड की बात कर रहा हूँ तो यहाँ मैं सिर्फ ये जो आप एक दिमाग इमेजिन कर रहे हो ना, सिर्फ मैं इसकी बात नहीं कर रहा, बल्कि वो एक टिबेटियन वर्ड सेम की बात कर रहे थे जिसका मतलब होता है साइकी या फिर स्पिरिट। जनाब ये किताब जो है एक बड़ी स्पिरिचुअल कॉन्टेक्स्ट के साथ दलाई लामा जी जो है अपनी बातों को आगे बढ़ाएँगे, तो बड़े ध्यान से सुनिएगा। उनका ये मानना है कि इंटेलेक्ट और फीलिंग ये आपका दिमाग और दिल मिलके काम करता है। अब इसको जब आप एक छोटे से डिसिप्लिन के अंडर में लेकर के आते हो तो आपकी जिंदगी में बहुत सारे ट्रांसफॉर्मेशंस होते हैं। आपका जो एटीट्यूड होता है ना, लाइक इन जनरल आपका जिंदगी को देखने का नजरिया, वो पूरी की पूरी तरीके से बदल जाता है। अब इसी दौरान हमारे जो राइटर भाई साहब हैं उन्होंने अपना एक छोटा सा एक्सपीरियंस शेयर किया है। उन्होंने देखा कि भाई एक दिन जो है दलाई लामा जी अपना स्पीच वगैरह सब खत्म करने के बाद अपने होटल रूम की तरफ वापस जा रहे थे। तो जब वो वहाँ से जा रहे थे तो वहाँ पर एक जो क्लीनिंग स्टाफ लेडी थी वो खड़ी हुई थी और इन्होंने जाके उनसे पूछा कि आप कहाँ से बिलोंग करती हैं। उन्होंने बताया कि मैं मेक्सिको से बिलोंग करती हूँ। अच्छा जी, वहाँ पे उनके आपस में ना कुछ बातचीत हुई। वो बातचीत होते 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 जो वहाँ पे क्लीनिंग स्टाफ वाली लेडी खड़ी थी, पता नहीं उनके जो उतरा हुआ चेहरा था उस पर एक हैप्पीनेस सी आ गई and she was very excited to talk to the Dalai Lama. अब धीरे से करके वो अपनी एक दोस्त को भी बुला लाई कि सुनो ना, इनसे बात करो, बड़ी इंटरेस्टिंग बातें करते हैं। दलाई लामा जी ने उनके साथ भी बातें करी। अब समय के साथ साथ जब दिन खत्म होते गए, नए नए दिन स्पीचेस होती गई, तो राइटर भाई साहब ने नोटिस किया कि दलाई लामा जी सिर्फ और सिर्फ वो स्पीच तो अलग होती थी, लेकिन उससे हटके जब आकर के भी इन लोगों से बात करते थे तो कुछ तो बात थी उनमें, एक अजीब सा एक इफेक्ट था, एक चार्मिंग इफेक्ट था कि जब वो खड़े होकर के बात करते थे तो बाकी सब ना बड़ा इंटरेस्ट फील करते थे उनके साथ बात करने में।
क्यों होता था ऐसा, वो इस किताब में आप आगे जाके समझेंगे। लेकिन उससे पहले हम थोड़ा सा रिवाइंड करते हैं। भैया purpose of our existence is to seek happiness. इसका सिंपल सा मतलब है कि भैया अगर आप जिंदा हैं तो आपका एक ही लक्ष्य है, एक ही गोल है, लाइफ का एक ही मतलब है कि आपको खुशी ढूंढनी है। अब इस बात से हमारे वेस्टर्न थिंकर्स ले लो, ईस्टर्न थिंकर्स ले लो, एरिस्टोटल ले लो, विलियम जेम्स ले लो, सब अग्री करते हैं। लेकिन यहाँ पे एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन हमारे राइटर भाई साहब उठाते हैं कि अगर हम सब अपनी जिंदगी में ये पर्सनल हैप्पीनेस ढूंढ रहे हैं तो ये पर्सनल हैप्पीनेस एक तरह का एक काफी सेल्फ सेंटर्ड नेचर नहीं हो गया? ये मतलब खुदगर्ज टाइप का कि मैं अपनी जिंदगी में अपनी खुशी ढूंढ रहा हूं, मेरी खुशी ढूंढ रहा हूं, मेरी खुशी ढूंढ रहा हूं। नहीं लगता ऐसा? वेल एक्चुअली में ये बात गलत है और इसको प्रूव करने के लिए एक एक्सपेरिमेंट भी हुआ था। दरअसल जो अनहैप्पी लोग होते हैं ना, वो ज्यादा सेल्फ फोकस्ड होते हैं, वो ज्यादा खुद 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 के बारे में सोचते हैं। और वहीं पे जो लोग अपनी जिंदगी में खुश होते हैं वो अक्सर काफी सोशली अवेलेबल रहते हैं, लोगों की मदद करने के लिए ज्यादा रेडी रहते हैं, काफी फ्लेक्सिबल रहते हैं, हर चीज का you know बड़ी जल्दी जल्दी फ्रस्ट्रेट नहीं हो जाते। अब एग्जाम्पल क्या है और वो एक्सपेरिमेंट क्या था उसे जरा अपन लोग बड़े सिंपल सिंपल तरीके से समझते हैं। अब एक सेट ऑफ स्टूडेंट्स को बुलाया गया और दूसरी जगह पर एक दूसरे सेट ऑफ स्टूडेंट्स को खड़ा किया। पहले वालों के साथ बड़ी डिप्रेसिंग डिप्रेसिंग सी बातें हुई, नॉर्मल नॉर्मल सी बातें हुई और उसके बाद उनकी ग्रुप को बाहर छोड़ा गया। जब वो लोग बाहर गए तो बाहर एक स्ट्रेंजर को खड़ा किया था जो वहां से चल के जा रहा था और उसके हाथ में कुछ पन्ने रखे थे, वो पन्ने नीचे गिर जाते हैं और पन्ने जमीन पे फैल जाते हैं। इस बात को नोटिस किया गया कि जो पहले वाली ग्रुप थी उनमें ज्यादातर लोग बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं थे कि उस आदमी को you know help करें, जाएं उसके वो पन्ने वन्ने उठा के उसको दें। वहीं पे जो दूसरी ग्रुप थी जिसको एक बड़ा इंटरेस्टिंग और एक मोटिवेशन स्पीच वीच दिया गया था, थोड़ा you know एक कॉमेडी एल्बम दिखाया गया था, भाई जैसे ही वो लोग बाहर निकले उनसे अगर कोई स्ट्रेंजर आके पैसे भी मांग रहा था कि मेरे पास ना थोड़े पैसे कम है, अगर आपके पास कुछ एक्स्ट्रा हो तो, तो तुरंत वो लोग देने के लिए भी रेडी थे। बात बहुत सिंपल सी है, जब आप अपनी जिंदगी में खुश रहते हैं, जब आप खुशी की तरफ सही रास्ते से जाते हैं, तो आप दूसरों की मदद करने के लिए भी ज्यादा रेडी होते हैं। अब इसको हम और ज्यादा डीप में आने वाले एपिसोड्स में समझने वाले हैं, लेकिन हमारे अगले एपिसोड में हम बात करने वाले हैं जॉब और हैप्पीनेस के एक छोटे से रिलेशन के बारे में। क्या बात है वो? वेल, वो तो अगले एपिसोड में ही पता चलेगा। आपका इंतजार रहेगा। लेडीज एंड जेंटलमैन, आपके सामने शून्य धन राशि के लिए सवाल। आप अपनी लाइफ में खुश कब रहते हैं? जब आपकी जिंदगी में ऑप्शन ए चीजें अच्छी अच्छी हो रही हो, या फिर ऑप्शन बी जब आपकी लाइफ में चीजें बुरी बुरी तरीके से चल रही हो। कब फील करते हैं आप अच्छा हैप्पी हैप्पी सा? ऑप्शन नंबर ए जब आपकी जिंदगी में सब कुछ अच्छा चल रहा हो तब। Are you sure about this answer? जरा ध्यान से सोचिए, क्या यही आपका ऑप्शन है? क्या इसे लॉक कर दिया जाए? क्या मैं अब इस एंगल से अगर आपका सवाल पूछ रहा हूं तो आपको अब थोड़ा थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है? क्या आपको ऐसा लग रहा है कि इसमें एक हिडन मीनिंग है इस सवाल में? <laughs> हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं हावर्ड सी कटलर और दलाई लामा जी की लिखी किताब द Art Of Happiness की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। सीधा सीधा सा सवाल था, सीधा सीधा सा जवाब होना चाहिए। भाई हमारी जिंदगी में हमें तब ज्यादा हैप्पीनेस मिलती है, तब ज्यादा अच्छा लगता है जब हमारी जिंदगी में चीजें अच्छी अच्छी तरह से चल रही होती हैं। When everything is good, everything is happy happy. Well, मुझे भी ऐसे ही लगता था। Here is a story. हमारे राइटर भाई साहब के एक दोस्त थे, आई मीन हैं, क्या मैं जबरन में थे बना रहा हूं उन्हें। हाँ, तो हमारे राइटर भाई साहब के जो ये दोस्त थे, इन्हें एक मेडिकल टेस्ट के दौरान ये पता चला कि वो दरअसल एच I V positive थे। अब जब उन्हें ये बात पता चली तो obviously like most of the people उन्हें काफी बुरा लगा। लाइफ टूटती सी नजर आई अपनी आंखों के सामने। भाई पहले के समय तो एच I V positive लोगों को एकदम अछूत मान लिया जाता था। टीवी एड्स के दौरान लोगों को ये बताया गया कि नहीं भाई, छूने से बीमारी नहीं फैलती है, इनफैक्ट आपको और प्यार से ट्रीट करना चाहिए क्योंकि वो लोग बीमार हैं, तो you know उनको पॉजिटिव पॉजिटिव सा फील करवाना चाहिए। अब इस दौरान जब हमारे ये दोस्त भाई साहब को एच I V positive निकला तो उनकी लाइफ काफी ज्यादा डिप्रेसिंग सी हो गई। अब लाइफ उनकी चलती रही और राइटर भाई साहब अपनी जिंदगी में व्यस्त थे। कुछ सालों के बाद उनकी मुलाकात हुई, तो जब वो इनसे मिले तो पूछा सिंपैथी के साथ, और कैसी चल रही है यार लाइफ? लेकिन रिटर्न में बिल्कुल भी एकदम डिप्रेसिंग सा, सैड सा आंसर नहीं आया, बल्कि अगले जनाब ने पूरी एक्साइटमेंट के साथ बताया, अरे यार मतलब अभी तो बहुत कुछ हो रहा है, मतलब I have read this book, ये मेरे को पहले ये वाला चीज ट्राई करना था, I never did this, और मतलब बड़ी हैपनिंग हैपनिंग सी हो रही थी उसकी लाइफ। तो राइटर ने पूछा, यार बुरा मत मानना, लेकिन मैंने तेरे को आज से कुछ साल पहले देखा जब तेरी वो बीमारी हुई तो you were very depressed and तेरे को थोड़ा, हाँ यार मतलब उस समय तो थोड़ा सा बुरा लगा था, लेकिन ऑनेस्टली यार इवेंचुअली मैंने रियलाइज किया कि जब जिंदगी बहुत ज़्यादा लिमिटेड है तो ये जो मैं पहले बहुत मटीरियलिस्टिक इंसान था कि ये भी खरीदना है, वो भी खरीदना है, ये खरीदूंगा नहीं तो लाइफ में मज़ा नहीं आएगा, इसी में तो मतलब एक मैं हैप्पीनेस को ना चीज़ों में ढूंढता था। लेकिन अब मैं ना लाइक बहुत सारे काम करता हूँ जो मेरे बचपन से करने के बहुत ज़्यादा मन थे। मैं लोगों से बातें करता हूँ, पहले मैं इतना ज़्यादा लोगों के साथ इन्वॉल्व भी नहीं होता था, मेरी फैमिली के साथ रिलेशन ज़्यादा अच्छे हो चुके हैं। और देखो पता है मैंने ना कितनी सारी किताबें पढ़ी हैं, मैंने साइकोलॉजी की किताबें पढ़ी हैं, लोगों के साथ किस तरह से बिहेव करना चाहिए उससे रिलेटेड किताबें पढ़ी। प्रैक्टिकली वो एचआईवी की बीमारी जो वैसे तो अक्सर लोगों के लिए एक बहुत बड़ी डिप्रेसिंग न्यूज़ बन सकती थी, इन दोस्त के केस में एक बहुत ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ की तरह टर्न आउट हो गई। हाँ मतलब वो चाहते तो अब भी थे कि काश उनकी ज़िंदगी से बीमारी चली जाए, लेकिन उस बीमारी ने उनको एक नया पर्सपेक्टिव दे दिया। एक सोचने का जो तरीका है, जो अंदाज है, उसे थोड़ा सा बदल दिया। ऐसा क्यों होता है? इसके पीछे दो वजह हैं, और ये दो वजह हैं हमारे दिमाग के दो सबसे इंपॉर्टेंट ट्रेट्स। सबसे पहला, हमारा दिमाग इस दुनिया में किसी भी चीज के साथ, चाहे वो एक अच्छी खबर हो चाहे वो एक बुरी खबर हो, अपने आप को अडेप्ट कर सकता है। अडेप्ट का मतलब अपने आप को एडजस्ट कर सकता है, खुद को ढाल सकता है। अब जैसे आप ऊंट को देखते हैं, वो रेगिस्तान में मिलता है, कभी बर्फीले पहाड़ियों में आपको ऊंट दिखाई दिया है?
वैसे ही करके जो पूरी तरह से बालों से ढके भेड़िए होते हैं, ये अक्सर आपको ऐसे बहुत ज्यादा बर्फीले पहाड़ियों पे दिखते हैं, पर क्या कभी आपको ये रेगिस्तान में दिखाई दिए हैं? नहीं। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि अक्सर जानवर जो होते हैं ना, चाहे वो जानवर हो चाहे वो पक्षी हो, वो अपनी लाइफ को ना एक जगह बहुत ज्यादा कंफर्टेबल सा महसूस करते हैं और वो वहां से शिफ्ट नहीं करते। लेकिन इंसान ऐसा नहीं होता। इंसान अपने आप को ढालता है अलग अलग जगहों में, चाहे वहां उसको मजा आ रहा हो नहीं आ रहा हो, लेकिन इवेंचुअली हम लोग एडजस्ट हो जाते हैं, फिजिकली भी और मेंटली भी। तो हमारी लाइफ में जब कोई अच्छी न्यूज आती है ना, जैसे एग्जांपल के तौर पे, यार मेरी सैलरी जो है वो पहले दस हजार रुपए थी, अब पंद्रह हजार रुपए हो जाएगी, तो स्टार्टिंग में एक जोश रहता है कि पांच हजार रुपए बढ़ रहे हैं, लेकिन अगले तीन महीने के बाद वो जोश गायब हो जाता है। अब हम लोग इस बात का इंतजार करते हैं कि यार अब कब वो सैलरी जो है पंद्रह हजार से बीस हजार रुपए हो जाएगी। इसी तरह से जब आपकी लाइफ में सैलरी कभी-कभी कम हो जाती है या फिर आपको जॉब से निकाल दिया जाता है, तो शुरुआती कुछ समय के लिए बुरा लगता है, लेकिन इवेंचुअली आप अपने उस नए लाइफस्टाइल में एडजस्ट हो जाते हो। ये है आपके दिमाग की खासियत नंबर एक कि आप खुद को अडेप्ट कर सकते हो। खासियत नंबर दो, आपका दिमाग एक कंपेयरिंग माइंड है। कंपेयरिंग माइंड का मतलब वो हमेशा एक चीज को दूसरे के साथ तोलता है। अब चाहे आप एक बहुत ज्यादा मनी माइंडेड इंसान हो कि पैसा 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 पैसा, या फिर आप हिमालय की चोटी में बैठे कोई मॉन्क हो, साधु संत हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, आपके दिमाग अभी भी एक कंपेयरिंग माइंड ही रहेगा। तो यार अब जो साधु संत होते हैं वो तो यार अपनी जिंदगी में निर्वाणा हासिल कर लिए होते हैं, कितना पीस हासिल कर लिया होता है। कैसे? इसलिए कि जब आप अपनी लाइफ में किसी चीज को रोक नहीं सकते, कोई बात नहीं, उसकी डायरेक्शन तो बदल सकते हैं ना। तो इंस्टेड ऑफ कंपेयरिंग कि यार उसके पास कितना सारा है मेरे पास कम है, अपन उल्टा कंपैरिजन करते हैं, अपन उनके साथ कंपेयर करते हैं जिनके पास हमसे कम होता है। यार ये बचपन में हमें कितनी बार बोला गया है ना कि उनको मत देखो जिनके पास ज्यादा हो, उनको देखो जिसके पास तुमसे कम हो। तो लाइफ में हमेशा ये बात याद रखना कि आपका दिमाग अच्छे या बुरे दोनों में खुद को अडेप्ट कर लेगा और वो अब आपका नया नॉर्मल बन जाएगा। दूसरी चीज ये कि आपका दिमाग कंपेयर करना कभी नहीं छोड़ेगा। तो अगर आपको हैप्पी रहना है तो कृपया करके आप अपनी लाइफ में नेगेटिव कंपैरिजंस ना करें, बल्कि पॉजिटिव कंपैरिजंस करें। ये देखें कि आपकी जिंदगी कितने सारे लोगों से ज्यादा बेहतर है। अब इन्हीं के साथ साथ ये बात भी ध्यान रखिएगा कि रीजन, कई सारे लोग जो रिटायरमेंट लेने के बाद बहुत ज्यादा बोर हो जाते हैं, उसके पीछे का यही रहता है कि वो जब पहले काम कर रहे होते हैं ना, उनकी लाइफ में ना बहुत ज्यादा मजा होता है, इंटरेस्टिंग लाइफ होती है। रिटायरमेंट के बाद यार कुछ बचता ही नहीं है। आपके दिमाग को कुछ हैपनिंग चीज चाहिए। भले ही आप एक किसी कंपनी में जॉब कर रहे हो, बहुत पैसे छाप रहे हो, लेकिन जो काम आप कर रहे हो उसमें अगर आपके दिमाग को मजा नहीं आ रहा ना, तो भले ही आपका दिमाग खुद को थोड़ा सा ढाल लेगा, अडेप्ट कर लेगा, लेकिन आपको कहीं ना कहीं ना कुछ मिसिंग लगेगा।
और वो जो मिसिंग वाली फीलिंग होती है ना, वो कभी भी हैप्पीनेस नहीं ला पाती। तो इसलिए आपकी लाइफ में अच्छा अच्छा हो रहा हो या बुरा बुरा हो रहा हो, हैप्पीनेस का उसके साथ कोई कनेक्शन नहीं है। हैप्पीनेस का आपके पैसे के साथ, आपकी हेल्थ के साथ कोई कनेक्शन नहीं है। उसका कनेक्शन है कि आप अपनी लाइफ में जो काम कर रहे हैं, क्या वो काम आपको सेटिस्फाई कर रहा है, आपको खुश कर रहा है। अगर आप जो काम कर रहे हैं उससे तृप्त हैं, सेटिस्फाइड हैं, तो आप ऑटोमेटिकली खुश रहेंगे। अब इसके बाद जो अगले टॉपिक पे हमको बात करनी है उसे कहते हैं इनर वर्थ और हैप्पीनेस वर्सेस प्लेजर। ये क्या टॉपिक है ये हमें अगले एपिसोड में पता चलेगा। आपका इंतजार रहेगा। एक छोटा सा सवाल है, आपकी जिंदगी में आपकी जो खुशी का कंट्रोल है वो किसके पास होना चाहिए? आपके पापा मम्मी के पास? अरे नहीं यार, आपके जो छोटे छोटे बच्चे होंगे उनके पास। अरे नहीं यार, एक्चुअली में ना यार मैं तो चाहता हूँ कि मतलब <laughs> मेरी खुशी का जो कंट्रोल है यार वो उसके पास रहे, मतलब जिसके पास मेरा दिल है। नहीं, आपकी जिंदगी में आपकी खुशी का कंट्रोल अगर आपके पास नहीं है तो बॉस बहुत बड़ी गड़बड़ है। कैसे समझते हैं? हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं हावर्ड सी कटलर और दलाई लामा जी की लिखी किताब द Art Of Happiness की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। यार मम्मी पापा, हमारे छोटे छोटे बच्चे या फिर वो जिससे हम प्यार करते हैं, उनके हाथों में हमारा कंट्रोल होना, इसमें क्या बुरी बात है? बिल्कुल बुरी बात है। अगर आपकी जिंदगी का कंट्रोल आपके पास नहीं है, इसका मतलब इनडायरेक्टली आपकी जिंदगी के हैप्पीनेस का कंट्रोल भी आपके पास नहीं है। चलो यहां तो हमने कर दी लोगों की बात, लेकिन इसके अलावा अलग-अलग सिचुएशंस में कई बार हम कुछ फीलिंग्स को भी अपनी इस हैप्पीनेस का कंट्रोल दे देते हैं। फीलिंग्स को कैसे देते हैं, आओ समझते हैं। सबसे पहली फीलिंग होती है डिजायर। डिजायर का मतलब यार काश, ये जो काश वाली फीलिंग आती है ना जनाब, इसी के साथ बहुत सारे पंगे एसोसिएटेड होते हैं। देखो ऐसा है, आपकी लाइफ में डिजायर को आप कभी भी खत्म नहीं कर सकते, क्योंकि यार डिजायर जो है वो नेचुरल चीज होती है। काश मेरे पास ये होता, काश ऐसा होता, काश वैसा होता। लेकिन जब ये डिजायर नेगेटिव होती है, प्रॉब्लम तब होता है। अब पॉजिटिव डिजायर क्या होती है? जैसे कि यार आप जब सड़क में चल रहे होते हो और आप अपने सामने किसी गरीब को देखते हो, उसको देखकर आपके मन में एक इच्छा नहीं, यार काश यार इसकी लाइफ में मैं कुछ अच्छा कर पाता, काश कुछ ऐसा हो जाए यार कि लोग ना ऐसे सड़कों पे ना रहे, काश कुछ ऐसा हो जाए कि पुलिस कुछ ऐसे कदम उठा ले जो छोटे छोटे बच्चों की रैकेटिंग होती है ये बंद हो जाए। ये भी एक तरह का डिजायर है, ये भी एक तरह का काश है। लेकिन इस तरह की डिजायर जब आपके अंदर आती है ना, तो इससे आपके दिमाग पे एक पॉजिटिव इफेक्ट पड़ता है, क्योंकि आपको लोगों की परवाह है। और लोगों की परवाह जब आप करते हैं तो हमने पहले दूसरे एपिसोड में ही समझ लिया था कि जब आप किसी दूसरे की परवाह कर रहे हैं, इसका मतलब आप अपनी जिंदगी में इनडायरेक्टली खुश रहेंगे, because it's a positive feeling. लेकिन जब ये डिजायर नेगेटिव हो जाते हैं, काश मेरी लाइफ में होता, काश मेरी लाइफ में वो होता, पिछले एपिसोड में हमने सुना कि हमारा दिमाग कंपेयर करने लग जाता है कि यार मेरे पास अगर ये होता तो मेरी जिंदगी जो है वो ज्यादा अच्छी होती। तो सबसे पहली चीज जिसे लात मार के बाहर निकालनी है वो है ये काश। और इससे हम लोग छुटकारा एक ही तरह से पा सकते हैं, जब हमारी जिंदगी में कंटेनमेंट आता है। अभी कंटेनमेंट क्या चीज होती है, बड़े ध्यान से सुनिएगा। सिंपल भाषा में समझें तो सेटिस्फैक्शन, तृप्ति। अगर मुझे ये चीज मिल जाती है क्या बात है, अगर मुझे ये चीज नहीं मिल पाती कोई बात नहीं। इस टाइप का एटीट्यूड आपकी लाइफ में होना जरूरी है। जनाब अगला पॉइंट जो है वो है आपका इनर वर्थ। अब ये जो है इस डिजायर के साथ पूरी तरह से कनेक्टेड है। अब आपका जो ये इनर वर्थ होता है, यानी कि आपकी कीमत क्या है, आपके अंदर वाले सेल्फ की, यानी एक वो है जो आप दुनिया को दिखाते हो, एक वो होता है जो आपको अपने बारे में पता होता है ना कि ये मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट है, उसकी कीमत क्या है। अब आपकी कीमत अगर बाहरी चीजों से एसोसिएटेड है तो जनाब बहुत दिक्कत हो जाएगी कि मेरी कीमत बहुत ज्यादा है सोसाइटी में। क्यों? क्योंकि मेरे पास ऑडी कार है। तो कल की डेट में मैं आपकी कार फोड़ दूं, खत्म आपकी वर्थ, खत्म आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट। यहां पर प्रॉब्लम होती है। इसी छोटी या फिर इसी गलत सेल्फ रिस्पेक्ट के कारण आप नोटिस करते हैं कि पॉलिटिशियंस जो होते हैं वो बड़े गलत गलत कदम भी उठा लेते हैं। क्यों? क्योंकि मुझे मेरी कुर्सी चाहिए, अगर कुर्सी नहीं मिलेगी तो मेरी इज्जत कौन करेगा। इसका मतलब आपकी जो सेल्फ रिस्पेक्ट है, आपकी जो वर्थ है, वो आपकी कुर्सी है, आप नहीं। तो अगर आपको अपनी लाइफ में आपकी इनर वर्थ को बढ़ाना है, आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट को बढ़ाना है, तो आपको अपनी जिंदगी में कंटेनमेंट लाना पड़ेगा कि मैं जैसा हूं बढ़िया हूं, मैं खुद को इंप्रूव जरूर करूंगा, लेकिन मेरी कीमत कोई और चीज डिसाइड नहीं करेगा, बल्कि मैं कैसा हूं, मेरी फीलिंग्स किस तरह की है, मेरी थॉट्स किस तरह के हैं, ये डिसाइड करेंगे। अब लास्ट पॉइंट पर आते हैं जिसे कहते हैं हम भैया हैप्पीनेस वर्सेस प्लेजर। अजीब प्लेजर एक ऐसी चीज होती है जिसके पीछे पूरी की पूरी दुनिया जो है पागल है। चाहे हम फिजिकल प्लेजर की बात करें, चाहे हम मटीरियलिस्टिक प्लेजर की बात करें, जनाब प्लेजर एक ऐसी चीज होती है जहां पर आपके शरीर में डोपामीन रिलीज होता है, एक ऐसी फीलिंग जहां लगे आ हा हा क्या बात है। यहीं पे बहुत बड़ी प्रॉब्लम भी शुरू होती है। अब क्या है, कई सारे लोग अपनी जिंदगी में खुशी पाने के लिए प्लेजर का इस्तेमाल करते हैं। अब ये प्लेजर क्या हो सकती है? कुछ भी भाई, जैसे कि अभी हमने बात करी फिजिकल प्लेजर्स की बात हो सकती है कि आप किसी के साथ फिजिकल होने की कोशिश करते हैं जस्ट बिकॉज कि आपको अच्छा लगता है। इसी तरीके से कुछ लोग सामान खरीदते हैं। क्यों खरीदते हैं? क्योंकि वो खरीदने से जो आफ्टर फीलिंग है उसमें आपको अच्छा लगता है। पर प्रॉब्लम यह है, चाहे फिजिकल प्लेजर हो चाहे मटीरियलिस्टिक प्लेजर हो, ये दोनों के दोनों परमानेंट नहीं होते। कुछ समय के मेहमान हैं, उसके बाद बैक टू नॉर्मल।
नॉर्मल क्यों? अभी पिछले एपिसोड में पढ़ा कि हमारा दिमाग अडेप्ट कर लेता है खुद को, यानी कि अभी अभी नई नई गाड़ी खरीदी है आठ दस लाख की, दोस्तों के सामने ले गए, दोस्तों ने करी तारीफ, क्या बात है, लेकिन एक बार हो गई तारीफ, अब अगली बार भी क्या दोस्त दोबारा वैसी तारीफ करेंगे, उसके बाद फिर से वैसी करेंगे, एक महीने बाद तो नॉर्मल बात हो जाएगी, हो गई कॉमन बात, चले गए आठ लाख रुपए, अब क्या? <laughs> कोशिश ये होनी चाहिए कि हमारी जिंदगी में जो खुशी आ रही है वो प्लेजर के थ्रू ही नहीं आनी चाहिए। मतलब प्लेजर से आए ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ अगर हम प्लेजर ही एक ऐसा सोर्स रखते हैं हमारी जिंदगी में खुशी का, तो बार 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 ना फिर आपको प्लेजर ही ढूंढता रह जाना पड़ेगा, जिंदगी में परमानेंट हैप्पीनेस नहीं आने वाली। और इसी के चलते अब हम पहुंचते हैं हमारे अगले एपिसोड पे। हमारे अगले एपिसोड में हम किस किस्से को डिस्कस करने वाले हैं, गेस करोगे? यार इस वाले को ना गेस करो। आपसे मिलते हैं अगले एपिसोड में। रोटी, कपड़ा, मकान, भाई बता दो ये चीजें भी जरूरी हैं या फिर इनके बिना भी खुशियां ढूंढनी है? <laughs> भाई देखो सवाल तो इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी तक जिस तरह से हमारे पिछले एपिसोड जा रहे हैं ऐसा लग रहा है कि भाई जिंदगी में कुछ भी ना हो तो भी खुशी रहना है। नहीं यार, ये फैक्ट है कि आपकी कुछ फिजिकल नीड्स भी होती हैं और उसी को हम कहते हैं रोटी, कपड़ा, मकान। ये आप अलग-अलग देशों में जाओगे तो अलग-अलग नाम जरूर होंगे, लेकिन इन्हीं को सबसे बेसिक नीड्स कहा जाता है। सब इस बात से एग्री करते हैं। लेकिन एक बारी आपकी ये बेसिक नीड्स फुलफिल हो जाएं, उसके बाद एक फीलिंग आती है, मुझे और पैसे चाहिए, मुझे और सक्सेस चाहिए, मुझे ना एक परफेक्ट बॉडी चाहिए, यार मुझे ना वो इंसान चाहिए जो ना मेरे लिए बना हुआ हो। ये फीलिंग्स लाना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि अगर इनके साथ आपकी हैप्पीनेस एसोसिएटेड है तो प्रॉब्लम है। हाँ जी, आपका जो ये सोलमेट होता है ना, वो इंसान जो हमारे लिए बना होता है, इवन अगर आप उस इंसान के वेट में अपनी जिंदगी की खुशी मार रहे हैं या फिर उस इंसान के हाथ में आपने अपनी लाइफ की खुशी देके रखी है, तो भी प्रॉब्लम है। कैसे? आओ समझते हैं। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं हावर्ड सी कटलर की और दलाई लामा जी की लिखी किताब द Art Of Happiness की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। यार एक सीधी सीधी सी बात बताओ, मतलब बिल्कुल घुमाना फिराना नहीं है, जो पूछा वही बताना है। ये जिंदगी में अगर खुशी लानी है तो फिर लाए कहां से? आप कह रहे हो यहां से भी नहीं आनी चाहिए, वहां से भी नहीं आनी चाहिए, इन सबके बिना खुशी होनी चाहिए। अरे तो ये खुशी को लाए कहां से, मिलती कहां है? तो भैया सबसे पहले तो हम ये समझ लें कि ये एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस होती है। सबसे पहला स्टेप जो है, आप जब ये खुशी ढूंढने के लिए निकलते हो, देखो खुशी अभी मिली नहीं है आपको, हम अभी ढूंढने निकल रहे हैं, उसे कहते हैं समझना, पढ़ना, यानी लर्न करना। किसी किताब को नहीं बल्कि कहीं से भी जहां से वो नॉलेज मिल सके। अब एग्जाम्पल के तौर पे सबसे पहली चीज जो आपको सीखनी है उसे कहते हैं अपनी नेगेटिव इमोशंस और अपनी पॉजिटिव इमोशंस को डिटेक्ट करना। अभी नेगेटिव और पॉजिटिव इमोशन क्यों डिटेक्ट करनी है भाई, इससे फायदा क्या होता है? सिंपल सा गेम है। आपकी जिंदगी में जब नेगेटिव इमोशंस आएंगे, आप अपनी लाइफ में एड़ी चोटी का जोर लगा लो, नेगेटिव इमोशन के साथ कभी भी खुशी नहीं आ सकती।
लिख के ले लो। अब ये नेगेटिव इमोशंस क्या क्या होते हैं, इसको बड़े आराम से समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहला होता है हेट्रेड, यानी किसी से नफरत करना। दूसरी होती है जेलसी, किसी से जलना, कुड़ना, उनकी सक्सेस देख के खुद बुरा फील करना। तीसरा होता है एंगर, यानी गुस्सा। अब नोटिस करके देखना, ये तीनों फीलिंग जब भी आपके अंदर आती है, क्या आपको कभी अच्छा महसूस होता है, खुश फील करते हो? नहीं। भले ही ये फीलिंग्स किसी और के लिए होती है कि जब तक वो जिंदा है तब तक मेरे दिल में चैन की क्या आग नहीं बुझेगी। चैन की आग क्यों लग रही है? <laughs> I don't know the dialogue, लेकिन मतलब बड़ा ही सिंपल रहता है। हम अपनी जिंदगी की खुशी सैक्रिफाइस कर देते हैं किसी और से कुड़ने के कारण या किसी और से नफरत करने के कारण। हमें ये चीज नहीं करनी है, सिर्फ खुद के लिए नहीं बल्कि सोसाइटी के लिए भी। देखिए जनाब, ऐसा है कि आप इस दुनिया में अगर किसी पर्वत पे या फिर किसी जंगल में अकेले रह रहे हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं, लेकिन ऐसा नहीं है, आप रहते हैं लोगों के बीच में। तो जब आप इन नेगेटिव फीलिंग्स को अपने अंदर रखते हैं ना, तो आप अनजाने में या बिल्कुल न जाने कहते हैं ना, आप किसी और के अंदर भी ना ये नेगेटिव इमोशंस को जाकर के डाल देते हैं। इसलिए आपकी कोशिश ये होनी चाहिए कि ये नेगेटिव इमोशंस लेकर आप अपने घर से बाहर ना निकलें, क्योंकि किसी और का मूड भी आप खराब कर सकते हैं। अब इन्हीं के साथ पॉजिटिव फीलिंग्स क्या होती हैं? पॉजिटिव फीलिंग्स ऐसी चीज हैं जो नेगेटिव फीलिंग्स की एकदम ऑपोजिट है, कि अगर ये आपके अंदर है तो बॉस आप अपनी लाइफ में कितनी कोशिश कर लो, आप बुरा फील ही नहीं कर पाओगे। मतलब अगर ये पॉजिटिव इमोशंस आपके अंदर उत्पन्न हो रहे हैं तो उस टाइम पे आपको अच्छा ही महसूस होता है। जैसे कि काइंडनेस, किसी की you know मदद करने की एक फीलिंग लाना, कंपैशन, किसी की जिंदगी में अगर कुछ बुरा हो रहा है तो उसकी फीलिंग समझ पाना, उस कहते हैं ना किसी और के जूते में अपने पांव डालने की कोशिश करना, ये सब ना एक पॉजिटिव फीलिंग होती है। किसी की मदद कर पाना, एक काइंड हार्टेड सा इंसान बन जाना आपको हेल्दी बनाती है मेंटली। यहां पर नोटिस कीजिएगा, जितनी भी फीलिंग्स थी हेट्रेड वाली, ग्रीड वाली, किसी से कुड़ना जलना जैसी भी बात हो, वो भी दूसरों से रिलेटेड थी, और जितनी भी पॉजिटिव फीलिंग है वो भी दूसरों से रिलेटेड है। फर्क सिर्फ इतना है कि आप किसी के साथ अच्छा करना चाहते हैं या आप किसी का बुरा चाहते हैं। अब पॉजिटिव फीलिंग्स का आपके अंदर होना जरूरी इसलिए भी है कि जब आपके अंदर ये अच्छी अच्छी वाली क्वालिटीज होती है ना, तो इवेंचुअली ना लोग आपको पसंद करते हैं। लोग चाहते हैं कि आपके दोस्त बन सकें, आपसे उनकी बातें हों। आप कुछ कर भी नहीं रहे होंगे, उसके बावजूद लोग जब आपके आसपास रहते हैं ना तो खुश महसूस करेंगे। तो हमें ये बात समझना बहुत जरूरी है कि भैया ये फीलिंग्स हमारे अंदर इसलिए होनी चाहिए, एक कि भाई हम खुश रह सकें, दूसरा हमारे आसपास के लोग भी हमसे इन्फ्लुएंस हो और उनकी जिंदगी में भी यार एक छोटी सी हंसी आ जाए। और अब फाइनली हमारी गाड़ी पहुंचती है डिसिप्लिन पे। अब देखो, डिसिप्लिन सुन के ना अक्सर एक बड़ी बुरी सी और बोरिंग सी पिक्चर अपने सामने आती है, लेकिन ये वैसी नहीं है। यहां पर हम बात करने वाले हैं मेंटल और एथिकल डिसिप्लिन की, लेकिन अगले एपिसोड में। आपका इंतजार रहेगा।
चाहे मिलिट्री की बात करो या फिर ज़िंदगी में सक्सेसफुल लोगों की बात करो, वो लोग हमेशा अपने मुँह से ना एक वर्ड निकालने में कभी नहीं चूकते, डिसिप्लिन। यार ये डिसिप्लिन का इतना पंगा क्यों है यार? क्या ये डिसिप्लिन वाकई में हैप्पीनेस जैसी चीज़ के लिए ज़रूरी है? मतलब जब भी यार ये डिसिप्लिन की बात आती है मेरी लाइफ में तो ऐसी हैप्पीनेस ना कम सी हो जाती है। हाँ मतलब वो पापा की बात याद आती है कि बेटा सुबह उठो, ये काम करो, ऐसे लाइफ जियो। अरे यार किसको जीना है ऐसे, हट, ऐसे में कहाँ खुशी आ रही है? वेल प्रॉब्लम ये है कि हम लोग डिसिप्लिन की डेफिनेशन ना थोड़ी सी गलत समझे हैं। और इस एपिसोड में हमें समझना है कि भैया मेंटल डिसिप्लिन और एथिकल डिसिप्लिन ये हमें ऐसा नहीं है सीखनी ही है, बस इतना है कि अगर आप इसे सीख जाएँ तो आपकी लाइफ में बहुत सारी चीजें बेटर हो सकती हैं। कैसे, आओ समझते हैं। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं हावर्ड सी कटलर और द दलाई लामा जी की लिखी किताब द Art Of Happiness की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। हाँ जी, तो हम बात कर रहे थे मेंटल डिसिप्लिन की। सबसे पहले भाई मेंटल डिसिप्लिन क्या होता है, जरूरी क्यों होता है, इसको समझने के लिए हम एक स्टेप पीछे चलते हैं। कभी आपने सुना है ट्रांसफॉर्मेशन शब्द के बारे में? भैया नेट पे जाओ, ओह six month transformation, three month transformation, ten day transformation. क्या होता है ये ट्रांसफॉर्मेशन? लोग अपने वीडियोस डालते हैं कि भैया देखो हम दस दिन के अंदर, एक हफ्ते के अंदर, या फिर एक महीने, दो महीने, छह महीने के अंदर अपने आप को कितना चेंज कर लिया, हमने कितना वेट लॉस कर लिया, हम कितने बेटर दिख रहे हैं। ट्रांसफॉर्मेशन इस दुनिया में हर इंसान को पसंद है जब पॉजिटिव हो रहा होता है। नेगेटिव ट्रांसफॉर्मेशन होता है तो भैया सब बुरा ही फील करते हैं कि अरे यार तू तो निकल गई यार। इसी तरीके से आपका जो मेंटल ट्रांसफॉर्मेशन होता है उसके लिए भी डिसिप्लिन की जरूरत है। देखिए अगर आपको फिजिकल ट्रांसफॉर्मेशन करना है तो क्या जरूरत है भाई? डाइटिंग करनी होती है, एक्सरसाइज करना होता है, लाइफ में फिजिकल डिसिप्लिन को लाना पड़ता है। उसी तरीके से अगर आपको अपनी लाइफ में एक मेंटल चेंज लेकर के आना है, ये जो मेंटल ट्रांसफॉर्मेशन है इसको लेकर के आना है, तो इसके लिए भी आपको कुछ विटामिन्स और न्यूट्रिएंट्स की जरूरत है। और वो विटामिन्स और न्यूट्रिएंट्स जो है बड़े सिंपल से शब्दों में अगर समझें तो पिछले एपिसोड में जिस तरीके से हमने सीखा पॉजिटिव मेंटल स्टेट, यानी कि अपने अंदर एक काइंड हार्टेडनेस डेवलप करना, किसी की मदद करना, एक ऐसी फीलिंग डेवलप करना, सिंपैथी, एम्पैथी, या फिर किसी के साथ अगर बुरा हो जाए तो उसको अपोलोजाइज करना, एक तरह से दूसरों को हर्ट नहीं करना, इस टाइप की जो फीलिंग्स होती हैं आपके अंदर कि मैं अपनी जिंदगी में जहां पे भी हूं बढ़िया कर रहा हूं, कंटेनमेंट फील करना, तृप्त फील करना, ये इसी न्यूट्रिएंट्स और विटामिन्स की तरह होता है आपके दिमाग के लिए। लेकिन आपको ये समझना जरूरी है कि भले ही हमने ये बात कही कि भैया इंसान जो होता है वो अडेप्ट कर सकता है खुद को कहीं पे भी, बिल्कुल सही बात है, लेकिन अडेप्ट करने में टाइम लगता है। अगर आपको गर्म इलाके में रहने की आदत है और आपके पापा का ट्रांसफर होता है, आप हिमाचल या फिर वो टॉप वाला जो रीजन है ना अपने इंडिया का, वहां पहुंचते हैं, भाई ठंडी ज्यादा होती है, शुरुआत में सर्दी जुकाम होता है, थोड़ा सा समय लगता है। तो इसी तरीके से जब आप अपने इस मेंटल ट्रांसफॉर्मेशन को कर रहे हैं, जब आप अपने अंदर की नेगेटिविटी निकाल के किसी की तरफ ऐसे हेटरेड नहीं है, अच्छा अच्छा फील करना, जब आप इसको डेवलप करेंगे तो देखिए थोड़ा सा टाइम लगेगा, पेशेंस रखिएगा, लेकिन एक बार आपने पेशेंस रखा और आपने अपने इस मेंटल डिसिप्लिन को स्ट्रॉन्ग किया तो सडनली आप रियलाइज करेंगे कि आपके जो दिन है ना उसमें नेगेटिव थॉट्स ना धीरे धीरे करके जाने लगते हैं। और ये पॉजिटिव थॉट्स के आने के कारण ऐसा लगता है जैसे यार आज का दिन ना बहुत अच्छा गया, मतलब आज के दिन में ना ओ बहुत मजा आया। कई बार ऐसा होता है कि दिन में ज्यादा कुछ काम भी नहीं किया होता, लेकिन ये जो हैप्पीनेस वाली फीलिंग है ना, ये आपको काफी पॉजिटिव सा फील करवाती है। और at the end of the day game तो यही है। लेकिन अब हम बात करते हैं एक और चीज के बारे में जिसे कहते हैं एथिकल डिसिप्लिन।
हमने इस किताब के शुरुआती पन्नों में ये समझ लिया था कि भैया हम जो हैं उस फ्लावर की तरह होते हैं, उस पौधे की तरह होते हैं जो भैया सूरज की तरफ जा रहा है, और जिंदगी में ये सूरज होती है हैप्पीनेस। तो जब हमें पता है कि हमें अगर उस हैप्पीनेस की तरफ ही जाना है और हमें ये भी पता है कि दूसरों के लिए कंपैशन फील करना, किसी की जिंदगी में किसी की मदद कर देना, एक काइंड हार्टेडनेस रखना, इनसे खुशी मिलती है, तो फिर हम यार गुस्सा ही क्यों होते हैं? हमारे अंदर एक ग्रीड जैसी फीलिंग्स आती ही क्यों है? ये कुड़ने वाली फीलिंग्स जो होती हैं, या फिर उसकी जिंदगी में ही क्यों अच्छा हो रहा है, मेरी जिंदगी में अच्छा क्यों नहीं हो रहा, उसकी जिंदगी में ऐसा हो रहा है, मैं उसको खत्म कर दूंगा, ये फीलिंग्स हमारे अंदर आती क्यों है यार? सिंपल सा क्वेश्चन है और डायरेक्ट क्वेश्चन है। इसका मतलब तो ये है या तो हमारी जिंदगी में हैप्पीनेस के अलावा भी हम कुछ ढूंढते हैं, या फिर बात कुछ और है। वेल देखो ऐसा है ना कि हमारी लाइफ में हर चीज का एक डिफरेंट डिफरेंट लेवल होता है, एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर होता है। अब जैसे पहले के समय में जो इंसान थे भाई, उन्हें खाना पकाना नहीं आता था, तो वो जंगली जानवरों की तरह भैया हंट करते थे, जो भी मिलता था उसे कच्चा खा जाते थे। लेकिन समय के साथ उन्होंने पकाना सीखा, समय के साथ उनको पता चला कि भैया हम जो है इस बीज को अगर जमीन में बोते हैं तो इससे पौधा निकल के आता है जिसको हम खा सकते हैं, और मतलब सीखा हमने, स्टेप बाय स्टेप सीखा। उसी तरीके से हमें समझना जरूरी है, नॉर्मल जब हम अपनी जिंदगी को शुरू करते हैं तो अनफॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली एकदम हद से ज्यादा अनफॉर्चुनेटली हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है ना, उसमें मॉरल वैल्यूज की ज्यादा कदर नहीं है। ऑनेस्टली बात अगर देखी भी जाए तो सही है भैया, भले ही ये किताब हावर्ड सी कटलर जी ने लिखी हो, लेकिन इंडिया में भी सेम हालत है। जब मॉरल साइंस का लेक्चर आता है तो जो मैथ की टीचर होती है वो सब्जेक्ट या पीरियड ले लेती हैं, ये बोल के कि उनका कोर्स खत्म नहीं हुआ। प्रॉब्लम यहीं से शुरू होती है। अब देखो, इंसानों ने खुद को धीरे धीरे इवॉल्व किया ना, उन्हें पता चला ना कि नहीं यार इसको कच्चा नहीं खाते, इसको पका कर खाएंगे तो ज्यादा मजा आएगा। वैसे ही करके जब आपको पता ही नहीं रहेगा कि लाइफ में आप अगर इस तरीके से आगे बढ़ेंगे तो आपको ज्यादा खुशी मिलेगी, तो आप वो रास्ता लेंगे ही नहीं। आप वो रास्ता लेंगे जो दुनिया आपको दिखा रही है। और दुनिया आपको क्या दिखा रही है? ये पढ़ाई कर लो, इस कोचिंग में पहुंच जाओ, उसके बाद इस इंस्टीट्यूशन में पहुंच जाओ, उसके बाद ये जॉब निकाल लो, वो जॉब निकाल लो, ये खरीद लो। हम लोग मटीरियलिस्टिक दुनिया में बंधे हुए हैं। अगर आपको अपनी हैप्पीनेस समझनी है तो आपके अंदर एक एथिकल डिसिप्लिन आना जरूरी है। एथिकल डिसिप्लिन का सिंपल सा मतलब होता है आपको अपनी लाइफ में इन चीजों की नॉलेज को आने देना है, जैसे कि हम अलग-अलग क्वालिटीज अपने अंदर डेवलप कैसे कर सकते हैं, हम किसी से बात ज्यादा बेहतर तरीके से कैसे कर सकते हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि जब आप किसी से बात करते हैं तो आप उनको हर्ट कर देते हैं, तो सीखें ना भाई। अब हो सकता है कि जिस तरह से हमारी अपब्रिंगिंग हुई हो, जिस तरह की हमारी सोसाइटी रही हो, हम वैसे बन गए, कोई बात नहीं, सीख तो सकते हैं ना। कितनी सारी किताबें हैं मार्केट में, कितने सारे वीडियोस हैं इंटरनेट पे। अगर सीखोगे ही नहीं तो खुद को लेवल अप कैसे करोगे भाई? अगर आप सीखोगे ही नहीं कि खाने को पका के भी खा सकते हैं तो आप जिंदगी भर कच्चा ही खाते रह जाओगे। और यही वजह है कि बाय डिफॉल्ट आप लोग दूसरों की मदद या एक अच्छी फीलिंग अपने अंदर क्यों नहीं लाते, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली जिस तरह का एजुकेशन सिस्टम है, जिस तरह का ओवरऑल सिस्टम है हमारे इर्द गिर्द, वो ना मटीरियलिस्टिक चीजों को और खुदगर्ज वैल्यूज को ना ज्यादा प्रमोट करता है कि जिंदगी में आगे बढ़ना है तो अकेले बढ़ो। नहीं, लोगों के साथ और उनकी मदद करो और खुद ब खुद देखो कि वो आपको किस तरह से आगे बढ़ाते हैं। अब इन सारी बातों को समझने के बाद, डिसिप्लिन जैसी बातों को समझने के बाद, सिंपल सा एक सवाल उठता है कि हमारा जो फंडामेंटल नेचर है वो एक्चुअली में होता क्या है। अभी अभी हमने सीखा कि भैया हम बाय डिफॉल्ट किसी की मदद करने के लिए शायद नहीं रेडी हैं। क्या वाकई में हम किसी की बाय डिफॉल्ट मदद नहीं कर सकते, या फिर ये फीलिंग हमारे अंदर कहीं गड़ी होती है और इसे खुरेदना पड़ता है? वेल, इसे हम समझेंगे अगले एपिसोड में। आपका इंतजार रहेगा।
एक तरफ हम ये कह रहे हैं कि इंसान जो होता है उसका ये फंडामेंटल नेचर होता है कि वो दूसरों की परवाह करते हैं, कि हमें दूसरों से ऐसे एक प्यार होता है, हम सेल्फिश नहीं होते, हम ऐसे दूसरों का बुरा करना नहीं चाहते, हम ऐसे गुस्से से you know उनका ऐसे सर ऐसे घुमा के मरोड़ के फोड़ देना नहीं चाहते। लेकिन अगर ऐसा है तो हम ये सारी हरकतें क्यों करते हैं? भाई अगर एक तरफ हम कह रहे हैं कि ह्यूमन नेचर ही दूसरों के प्रति अच्छा रहना और दूसरों की मदद करना है, तो फिर हमारे अंदर नेगेटिव इमोशंस आती ही क्यों है? सवाल तीखा था, लेकिन दलाई लामा जी के पास इसका बहुत प्यारा सा एक जवाब था। क्या? आओ जानते हैं। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं हावर्ड सी कटलर और द दलाई लामा जी की लिखी किताब द Art Of Happiness की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। ऑनेस्टली स्पीकिंग, जब ये सवाल राइटर भाई साहब ने दलाई लामा जी से पूछा तो यार एक तरफ ना मैं भी कंफ्यूज हो गया कि ये तो काफी चेकमेट टाइप की सिचुएशन हो गई। लेकिन यार अब दलाई लामा जी भी मतलब जिस पोजीशन पे बैठे हैं वहां पे ऐसे ही तो पहुंच नहीं जाते, इतने ही थोड़ी मतलब लोग उनके फैन बने पड़े हैं। अब देखो यार, उनका जवाब बड़ा ही प्यारा सा था। उनका ये कहना है कि ये जो गुस्सा करना, कुड़ना, ग्रीड करना, किसी के लिए बुरा कर जाना, ये सब हमारा ह्यूमन नेचर नहीं बल्कि ह्यूमन इंटेलेक्ट के कारण होता है। इसका मतलब समझते हैं। ह्यूमन इंटेलेक्ट यानी कि हमारी अकलमंदी। देखिए जनाब, ये बात एक फैक्ट है कि इस दुनिया में भले ही कितने ही different different type of animal species यानी अलग अलग तरह के जानवर हों, पक्षी हों, इंसान उन सब में सबसे ज्यादा अकलमंद है और यही हमारी सबसे बड़ी प्रॉब्लम भी है। देखो क्या होता है ना, हर जानवर जो है वो अपने नेचुरल इंस्टिंक्ट पे चलता है। इसलिए जो हिरण होता है उसके जैसे ही सामने कोई भी पत्ती हिलती है या इंसान पहुंचता है या शेर पहुंचता है या कोई सी भी नॉर्मल you know bird भी पहुंचती है, तो तुरंत उसका जो रिएक्शन होता है वो अलर्ट होने का होता है या फिर वहां से भग निकलने का होता है। ये उसका नेचर है। ऐसा कभी नहीं होगा कि शेर वहां पर आएगा और हिरण वहीं पे खड़े होकर और ब्रो कैसा है, ऐसा कभी नहीं करने वाला, क्योंकि उनके अंदर उस चीज की इंटेलिजेंस नहीं है, वो अपने नेचर पे एक्ट करते हैं। लेकिन इंसान जो होते हैं हम अपनी इंटेलेक्ट पे एक्ट करते हैं। तो कई बार क्या होता है ना, हमारी लाइफ में थोड़ा सा इंबैलेंस हो जाता है इस इंटेलिजेंस में, यानी कि हमें कोई इंफॉर्मेशन पता चली लेकिन आधी अधूरी पता चली, हमें कोई बात बताई गई लेकिन सही तरीके से नहीं बताई गई। ऐसे में जो हमारे मन में नॉलेज डेवलप होती है वो एक नेगेटिव नॉलेज होती है। कहते हैं ना कि आधी नॉलेज जो होती है वो ज्यादा हार्मफुल होती है देन कंप्लीट नॉलेज। वही रीजन होता है कई बार जैसे हम you know सोचते हैं कि किसी के साथ बदला लेना एक ज्यादा बेटर चीज है, कभी किसी ने हमें समझाया ही नहीं कि नहीं भाई वो तो मूवी में बेटर चीज होती है, रियल लाइफ में जब आप किसी के लिए बदले की भावना रखते हो तो एक्चुअली में आप खुद ही को पनिश कर रहे हो, आप खुद ही को एक ऐसी लाइफ दे रहे हो जहां पर आप हमेशा दूसरे के बारे में सोचे जा रहे हो, सोचे जा रहे हो और अपनी लाइफ पे फोकस ही नहीं कर रहे, कोई हमें बता ही नहीं रहा। इसी के साथ साथ प्रॉब्लम यह है जब हमारे पास दिमाग आता है तो उस दिमाग को गलत तरीके से यूज करने की ताकत भी आती है, क्योंकि जैसे ही इंसान के पास ये इंटेलेक्ट आता है, सोचने की क्षमता आती है, तो हमारे अंदर ये भी आता है कि अगर मैं ऐसे नहीं इस तरह से बात करूं तो इसको तो पता ही नहीं चलेगा, इसके पैसे भी मेरे हो जाएंगे। उसके बाद अगर मैं इसको थोड़ा ऐसे घुमा कर इसके बारे में हल्का सा भड़काऊं तो इन दोनों के बीच में लड़ाई हो जाएगी। ये जो इंटेलिजेंस होता है ना, अपने फायदे के लिए चीजें निकालना, यहां पर भी हम लोग कई बार नेगेटिविटी ले आते हैं। तो ह्यूमन नेचर ऐसा नहीं है कि हमें किसी का बुरा करना है, लेकिन जब हम अपने दिमाग को यूज करने पे आते हैं या तो आधी नॉलेज के साथ या फिर गलत नॉलेज के साथ, या फिर सिंपली हमारे पास जो इंटेलिजेंस है, हमारे पास जो you know दिमाग में ताकत है, सोचने की क्षमता है, जब हम इसको एक नेगेटिव पर्पस के लिए यूज करना शुरू करते हैं, प्रॉब्लम वहां पे शुरू होती है। अब इससे बचने का ना एक बहुत ही सिंपल सा तरीका है, उसे कहते हैं meditation on the purpose of life. Simple सी बात है, जिंदगी का पर्पस क्या है? खुश रहना। हमने पहले दूसरे एपिसोड में इस बात को समझ लिया है। कभी कभी अपनी लाइफ में थोड़ा सा ही सही भाई ब्रेक मारो। कभी कभी अपनी जिंदगी की जो गाड़ी है ना उसको थोड़ा सा हॉल्ट पिलाओ, भाई थोड़े से ढाबे वाबे के सामने रोको, थोड़ा चाय वाय पियो और अपनी जिंदगी पे मेडिटेट करो। कभी कभी लगे कि अगर लाइफ में यार मजा नहीं आ रहा, बहुत स्ट्रेसफुल सी हो गई है, कोई बात नहीं यार, किसी ने आपके सर पे बंदूक नहीं रखी है, रुक जाओ, थोड़ा टाइम सांस ले लो और अपनी लाइफ के बारे में जरा ध्यान से सोचो। अब इसका एक एग्जाम्पल दूं। कभी कभी हम अपने you know कुछ सालों बाद अपने बचपन के दोस्त, स्कूल के दोस्तों से मिलते हैं। मतलब मैं जैसे कि अभी स्कूल से पास आउट हो चुका हूँ, कॉलेज से पास आउट हो चुका हूँ, और आज से कुछ ही दिन पहले मैं अपने स्कूल के दोस्त से मिला। जब मेरी उसके साथ बातें हो रही थी तो उसके बड़े हुए बाल और दाढ़ी देखकर मुझे याद आ रहा था, यार कितना टाइम बीत चुका है यार। <laughs> तो एक फीलिंग आती है ना, टाइम कितनी जल्दी जल्दी जा रहा है। लेकिन उसी फीलिंग के साथ एक और एक फीलिंग आती है कि यार पांच साल हो गए इससे मिले हुए, पांच साल में कितना कुछ हो गया है ना, मतलब लाइफ में कितना कुछ हुआ। ये बात बार बार सोचना जरूरी है। आपका बीता हुआ समय बीत गया ये तो ठीक है, लेकिन किस तरह बीता, जब आप इसके बारे में थोड़ा सा मेडिटेट करते हो ना, तो कई बार आपकी लाइफ से नेगेटिविटी जाती है। आपको रियलाइज होता है क्या यार उसके बारे में मैं जबरन में सोचता रहता था कि इससे बदला लूंगा बदला लूंगा, अभी साला वो कहीं अपनी लाइफ में बैठा हुआ है, मैं कहीं अपनी लाइफ में बैठा हूँ, कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा किसी को एक दूसरे से। क्यों जबरन में जबरन you know वो बदला लेने की फीलिंग रख लेना, या फिर मैं इसका कुछ बिगाड़ दूंगा, ये सब मैं सोचता था। चुपचाप अपनी लाइफ में फोकस करता है, दोस्ती यारी पे फोकस करता, कहीं घूमने वूमने निकल जाता। नहीं, हम तो लगे हुए थे लड़ाई करने में। क्या फायदा हुआ? कि फीलिंग तभी आती है जब आप अपनी लाइफ में थोड़ा सा मेडिटेशन लाते हैं। और मेडिटेशन का यहाँ पे सीधा सीधा मतलब है, आपका समय जिस तरीके से बीत रहा है या बीता, क्या आप उससे खुश हैं? जब आप थोड़ा सा रिफ्लेक्ट करते हैं तो अपने आप दूध का दूध और पानी का पानी हो जाता है। देखिए जनाब, अभी तक आप इतना तो समझ चुके होंगे कि हम धीरे धीरे ह्यूमन इमोशन की तरफ बढ़ रहे हैं। हमारे कदम धीरे धीरे कुछ कॉम्प्लेक्स ह्यूमन इमोशंस की तरफ आ रहे हैं, जो हमारी लाइफ की मिस्ट्रीज थी, अब हम उसे धीमे धीमे से सॉल्व करेंगे। और इसी तरह हमारा जो अगला चैप्टर है वो शुरू होने वाला है लोनलीनेस एंड कनेक्शन के टॉपिक से। क्या है ये टॉपिक, सुनते हैं, समझते हैं अगले एपिसोड में। आपका इंतजार रहेगा। दलाई लामा जी के साथ बात करते करते हावर्ड जी ने एक छोटा सा सवाल पूछा, वैसे आपकी जिंदगी में कभी आप ऐसे लोनली सा महसूस करते हैं, अकेला अकेला सा? आ, नहीं। तो ये आंसर सुन के हावर्ड जी थोड़े से चौंक गए। मतलब उनको भी लगा यार दलाई लामा जी ऐसे कहेंगे कि हाँ मतलब जिंदगी में हर कोई अलग अलग मोमेंट पे थोड़ा सा लोनली फील करता है। नहीं कैसा आंसर होता है, क्या आप कभी लोनली फील नहीं करते? उन्होंने पूछा। नहीं मतलब बिल्कुल नहीं, नहीं मैं कभी ऐसा लोनली फील महसूस नहीं करता। ओके, हावर्ड जी काफी ऐसे शॉक्ड से थे। उन्हें लगा यार ये तो थोड़ा सा ओवर कॉन्फिडेंट आंसर हो गया। वेल, क्या हावर्ड सही थे या फिर दलाई लामा जी की बात के पीछे कोई सच्चाई थी? हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं हावर्ड सी कटलर और द दलाई लामा जी की लिखी किताब द Art Of Happiness की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे।
हाँ जी, तो यहाँ पे थोड़ा सा मतलब ऐसे हावर्ड जी जो है वो बैकफुट पे आ गए यार, उन्हें समझ में नहीं आया। तो उन्होंने इसको एक्सप्लेन करने के लिए थोड़ा सा दलाई लामा जी से कहा और इस पर उनका जो आंसर था ना वो बड़ा ही इंटरेस्टिंग था। उनका ये कहना था कि ये जो अकेलापन होता है ना, ये एक ऐसा स्टेट ऑफ माइंड होता है, ये तब आता है जब आपको ना दूसरों के लिए कंपैशन नहीं होता, दूसरों की फीलिंग से कोई मैटर नहीं होता, दूसरे आपके लिए एग्जिस्ट ही नहीं करते। लोनलीनेस आप तब महसूस करते हैं। लेकिन जैसे ही आप किसी दूसरे की जिंदगी को ऐसे अरे होगा कोई ऐसे करके ट्रीट करना बंद करते हैं तो सडनली आप लोनली महसूस कभी नहीं करते। जब उन्होंने ये बात कही तो हावर्ड जी के मन में एक एग्जाम्पल आया। याद है इस किताब की शुरुआत में मैंने आपको एक एग्जाम्पल कहा था दूसरे एपिसोड में, जहां पर दलाई लामा जी अपना लेक्चर देकर वो लिफ्ट के पास में थे, वो एक मैक्सिकन लेडी उनके पास खड़ी थी और उन्होंने उनसे पूछा आप कहाँ से हैं? क्या जरूरत थी दलाई लामा जी को सवाल पूछने की? है अपने रूम में जा रहे हैं, इतने बड़े महारथी हैं, इतने बड़े सेलिब्रिटी हैं लोगों के बीच के, उनको भी महसूस करता हूँ यार अपने रूम में जाओ आराम करो। क्यों पूछा किसी अनजान से कि वो कहाँ से हैं? बिकॉज यही फीलिंग है जो दलाई लामा जी को काफी ज्यादा न्यूट्रल रखती है हर किसी के लिए और उसी के साथ उनकी लोनलीनेस को एकदम जीरो पे रखती है। वो जहां पर भी जाते हैं, जिससे भी मिलते हैं, उनसे बातें करते हैं कंपैशन का एटीट्यूड रख के, उनसे उनकी लाइफ के बारे में पूछते हैं, वो कहाँ से हैं, क्या करते हैं, कैसी चल रही है, और कैसे। वो एक सवाल होता है ना जो अपन इंडिया में सबसे पूछते हैं, और भाई कैसा है? ये सवाल इंपॉर्टेंट है बहुत बहुत ज्यादा। जब आप कहीं भी जाएं, किसी के भी पास जाएं, समझिए इस बात को, इस दुनिया में लोग ही लोग हैं। तो अगर आप हर किसी से हंस कर दो पल बात कर लेते हैं, किसी को हंस के नमस्ते कर लेते हैं, उनसे ऐसे उनका हालचाल पूछ लेते हैं और उनकी बातें सुन लेते हैं, कैसे लोनली महसूस करेंगे आप? लोनली तो हम तब महसूस करते हैं जब हमारे अंदर एक एटीट्यूड आ जाता है कि भैया हम तो हम हैं, हम मतलब ऐसे सबसे अलग हैं, किसी को हालचाल पूछना है वो आके हमसे पूछे, हम दूसरे के पास क्यों जाएं? जब ये एटीट्यूड आपके अंदर आ जाता है, आप इवेंचुअली कभी ना कभी जब बाकी लोग बिजी हैं आपके सो कॉल्ड पहचान वाले, तब आप ऐसे थोड़ा थोड़ा लोनली सा महसूस करने लगते हैं। तो यहाँ पे बचने का तरीका क्या है ये तो हमने सीख लिया, लेकिन यहाँ पे एक और बात बताई गई कि जो कई सारे साइकोलॉजिस्ट हैं उनकी मेजर स्टडीज जो पिछले 20 साल में हुई है उसमें ये पता चला है कि अक्सर लोग जो है ना, खासकर जिस तरीके से हमारी जनरेशन वर्चुअल होती जा रही है, इंटरनेट पे बेस्ड होती जा रही है, तो लोग जो हैं पिछले दो हफ्तों के अंदर एक बार तो ऐसा मोमेंट आता है जब ना काफी ऐसे अकेला अकेला सा महसूस करते हैं। हमारी जनरेशन को इस बात का ध्यान रखना बहुत ज्यादा जरूरी है कि हम लोग इस अकेले अकेले वाले एटीट्यूड से थोड़ा सा दूर हटें और आसपास के लोगों से एवें एवें बिना किसी मतलब के कुछ बात करिए, उनसे उनका हालचाल पूछ लिया, क्या पता किसी की जिंदगी में हमारे हालचाल पूछने के कारण कुछ पॉजिटिव ही हो जाए। लेकिन at the end of the day अपने अंदर दूसरे भी मैटर करते हैं, ये वाला एक एटीट्यूड लाना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आपको इस बारे में और जानने का मन करता है कि हमारी जनरेशन को किस तरह से इंटरनेट ने काफी ज्यादा गलत एंगल में खदेड़ दिया है, तो उसके लिए मेरी जो पिछली किताब थी लीडर्स ईट लास्ट, जो कि साइमन सिनेक ने लिखी थी, उसकी मैंने बुक समरी करी है कोको एफएम पे। उसके एंड एंड वाले चैप्टर्स में मैंने इस बात को बहुत क्लियर तरीके से एक्सप्लेन किया है। अब चलिए हमारी गाड़ी को पहुंचाते हैं डिपेंडेंस वर्सेस सेल्फ रिलायंस। क्या होता है ये? देखो, सेल्फ रिलायंस का मतलब है खुद पे डिपेंडेंट रहना और डिपेंडेंस का मतलब है किसी दूसरे पे डिपेंडेंट रहना। अब दोनों में बेटर क्या होता है? सेल्फ रिलायंस, ये हम सबको पता है, लेकिन क्यों? और ये सेल्फ रिलायंस वाली फीलिंग क्या वाकई में दूसरों से बेटर है या फिर डिपेंडेंस के भी अपने अपने फायदे हैं? एक सिंपल सा एग्जाम्पल लेते हैं।
हमारे जो हार्वर्ड भाई साहब है ना, वो बैठ करके अपने दलाई लामा जी का एक सेमिनार दे रहे थे। अब ये तो साइकेट्रिस्ट है, इनको भी बहुत नॉलेज है। तो ये ना जब वो स्पीच दे रहे थे तो अपने शर्ट के किसी धागे को ना ऐसे थोड़ा थोड़ा खींच के उसके, उसके साथ खेल रहे थे। अब इसी बीच में दलाई लामा जी ने ये बात बताई कि जब हम लोग ये समझ लेते हैं ना कि पूरी दुनिया हमारे भी डिपेंडेंट है, हम ही हैं जो हैं, ऐसे में ना हम कहीं ना कहीं ये भूल जाते हैं कि हमारी लाइफ में हम जहाँ पर हैं वहां पहुंचने में कितने सारे लोगों ने मदद करी है। हर वो चीज़ जो हमारे पास है वो कितने सारे लोगों की मदद से आई है। और इस बीच में उनको ये सोचने में आया कि जैसे वो शर्ट का धागा निकाल के खेल रहे थे, यार वो शर्ट बनाने में कितने सारे लोग लगे होंगे ना, मतलब ट्रांसपोर्ट जिसने फाइनली किया, उसके पहले जिस बंदे ने वो शर्ट बनाया, उसके पहले जिस इंसान ने वो कॉटन की जो you know एक एक फार्मिंग होती है वो सब करी, फार्मिंग से पहले जिस इंसान की वो खेत रही, कितना बड़ा साइकिल होता है। और यहाँ बैठ के मैं उस शर्ट को खराब कर रहा हूँ। अब यार ऑब्वियसली बात है, कोई इतनी बड़ी बात नहीं थी शर्ट का थोड़ा सा धागा निकाल लेना, हम सब ने किया है। लेकिन जो कंपैशन की फीलिंग आती है ना जनाब, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपकी जिंदगी में आप जरूर सेल्फ रिलायंट रहें, आप खुद पे डिपेंडेंट रहें, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आप दूसरे आपकी जिंदगी में मैटर ही नहीं करते, इस टाइप की फीलिंग को डेवलप करते हैं। आपके अंदर हमेशा सबके लिए एक सेंस ऑफ एम्पैथी होनी चाहिए। आप आज जहां पर भी हैं वो सिर्फ और सिर्फ आपके कारण नहीं है, इसके पीछे ज्यादा ना सही कुछ लोग जरूर होते हैं। और जब आप इस तरह से देखने लगते हैं ना कि सही बात है यार, मैं यहाँ बैठा हूँ, मैं जिस कुर्सी पे बैठा हूँ उसे किसी ने बनाया होगा, मैं जिस माइक में रिकॉर्ड कर रहा हूँ यार वो माइक किसी ने मतलब बड़ी मेहनत से बनाया है, इस घर को किसी मेहनत से बनाया है, मेरे पापा ने कितनी मेहनत करके कमरा बनाया जिसके अंदर बैठ करके मैं आप लोगों के साथ ये बुक समरी शेयर कर रहा हूँ। सडनली ना लाइफ में ना बड़ी रिस्पेक्ट रिस्पेक्ट से आने लगती है कि नहीं भाई बहुत अच्छा अच्छा चल रहा है, क्योंकि इतने सारे लोगों ने हमारी मदद करी, हमें वाली फीलिंग आने लगती है। सिंपल सिंपल से थॉट्स हैं, सिंपल सिंपल सी फीलिंग्स हैं। अब बात आती है, अभी अभी मैंने एक वर्ड यूज किया, एम्पैथी। ये एम्पैथी क्या होता है, आओ समझते हैं अगले एपिसोड में। आपका इंतजार रहेगा। अगर आप एक लड़का हैं तो इमेजिन कीजिए अगले कुछ मिनट के लिए कि आप एक लड़की हैं, और अगर आप एक लड़की हैं तो फिर let us continue, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। तो भैया हम हैं एक नाइंटीज़ की या फिर अर्ली टू थाउजेंड्स की मूवी में, और अभी अभी आकर के विलन के लड़कों ने हमें छेड़ा है। सबसे पहले on the top of the mind कौन सा डायलॉग है जो आप उस विलन को मारोगे? सोच के, सोचने की जरूरत ही नहीं है, सीधे सीधे जुबान पे क्या आता है, तुझको शर्म नहीं आती, तेरे घर में माँ बहन नहीं है। <laughs> क्यों? सवाल ये नहीं है कि अभी क्या हुआ, सवाल ये है ये डायलॉग क्यों, तेरे घर में मां बहन नहीं है क्या, वाई? इसी को कहते हैं एम्पैथी को यूज करना। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं हावर्ड सी कटलर और द दलाई लामा जी की लिखी किताब द Art Of Happiness की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। यार ये लड़कियों को छेड़ने वाला एग्जाम्पल यूज करना जरूरी था। वेल यार सबसे ज्यादा रिलेटेबल एग्जाम वही था, क्योंकि एग्जाम्पल वही था क्योंकि <laughs> हम लोगों ने उसे बॉलीवुड मूवीज में बहुत ज्यादा देखा है। लेकिन अगेन द क्वेश्चन is ये एम्पैथी क्या होता है? जब ये डायलॉग आता है ना तेरे घर में माँ बहन नहीं है क्या, तो क्या होता है वो हम अगले विलन के अंदर एक फीलिंग ऑफ कंपैशन इंट्रोड्यूस करने की कोशिश करते हैं कि तुम मेरे साथ ये काम कर रहे हो, अगर यही काम कोई तुम्हारे घर में तुम्हारी मम्मी या तुम्हारी बहन के साथ करे तो तुम्हें अच्छा लगेगा। ये फीलिंग।
जनाब, एम्पैथी का बड़ा सीधा सीधा सा मतलब होता है, जब आप अपने पैर जो हैं किसी और के जूते में रख के देखते हैं तब आपको पता चलता है कि उसकी जिंदगी में जो उसने डिसीजंस लिए वो क्यों लिए होंगे। अब इसका एग्जाम्पल समझने के लिए हम एक बड़ा सिंपल सा कहानी देखते हैं। भाई हमारे जो हार्वर्ड भाई साहब थे वो यही सेमिनार वेमिनार के दौरान ऐसे दिल्ली में थोड़ा सा घूम रहे थे। अब पिछले दो तीन दिन का जो उनका एक्सपीरियंस था वो बड़ा ही खराब था। अलग अलग लोगों ने उनसे चीज़ों के जो थे वो एक्स्ट्रा पैसे वसूल लिए या फिर कोई ऐसी हेरा फेरी करी कि उनको जो है ज़्यादा पैसे देने पड़ गए। तो हार्वर्ड भाई साहब जो थे वो बहुत ज़्यादा ना ऐसे नाराज से थे इस बात से। तो वो एक टैक्सी में बैठे, टैक्सी बस थोड़े टाइम के लिए चालू हुई, कितने में उन्होंने देखा कि उसने जो है टैक्सी का मीटर को रीसेट नहीं किया था, यानी कि जो पहले का ऑलरेडी मीटर था उसके ऊपर से अब इनको चार्ज लगने वाला था। क्यों? टूरिस्ट हैं, लूट लेते हैं। उन्होंने टैक्सी वाले को गाड़ी रोकने के लिए कहा और उनका जितना गुस्सा था ना वो सारा उस पर फटा कि तुमने इसको मीटर को सेट क्यों नहीं किया। अरे अरे सॉरी साहब, वो क्या है कि एकदम से हमने गाड़ी निकाल दी ना तो मेरे दिमाग, अरे मैं सब समझता हूँ तुम लोगों की बात, उनका मेरे को बेवकूफ समझता हूँ। ये सारी बातें वैसे राइटर भाई साहब ने इंग्लिश में कही थी, ठीक है। <laughs> तो उन्होंने कहा कि यार मैं सब समझता हूँ तुम्हारी बातें, लूटना चाहते हो तुम, टूरिस्ट देखा नहीं कि तुम्हारा ये तरीका शुरू हो जाता है। और उनके साथ में ना उनकी एक दोस्त जो थी उनको भी उन्होंने गाड़ी से बाहर उतरने के लिए कहा। कुछ ऐसे पैसे वैसे थे उन्होंने आगे की सीट पर पटके और वो गाड़ी से बाहर निकल के मेरे को नहीं आना तुम्हारी गाड़ी में करके। दिमाग खराब हो गया उनको, गुस्सा आ गया। अब जब उनको इस तरह का गुस्सा आ रहा था तो उन्होंने अपनी दोस्त को देखा, वो एकदम चिल होकर खड़ी थी। बोला तुमको गलत नहीं लग रहा है? बोला हाँ मतलब गलत तो है, मैं वो डिसएग्री नहीं कर रही, लेकिन वो क्या है ना कि जो हमारे दलाई लामा जी की वो बात थी ना कि दूसरों के पैर में वो नहीं, दूसरों के जूते में पैर रखने चाहिए करके, तो मैं बस ये इमेजिन कर रही थी कि यार हमारी जिंदगी कंपैरेटिवली कितनी ज़्यादा अच्छी है। वो रोज़ रोज़ के पैसों के लिए यहाँ टैक्सी चलाता है और उसी के साथ साथ बिना एसी की गाड़ी में बैठा हुआ है इस धूप में, तो उसके भी मन में आता होगा कि यार ये कोई मतलब टूरिस्ट सा दिख रहा है तो थोड़े से मतलब इससे पैसे ऐंठ लूंगा तो आज थोड़ी सी ज़्यादा कमाई हो जाएगी। लेकिन भले ही हम इसको कितने भी पैसे देते हैं, ऐसा तो नहीं होगा कि मतलब हमारा कोई बहुत बड़ा नुकसान हो गया या फिर you know ये रातों रात अमीर हो गया। बस वही वाली फीलिंग। मैं ये नहीं कह रही कि जो उसने किया वो गलत किया, जस्ट that कि जब मैं उस एंगल से सोच रही हूँ तो थोड़ा गुस्सा कम आ रहा है। जब हार्वर्ड भाई साहब ने ना ये बात सुनी तब उन्हें रियलाइज हुआ कि सही तो है यार, यही तो प्रॉब्लम है। जब आपके हाथ से कभी कभी टैक्सी निकल जाती है, कोई आपकी गाड़ी को कट मार के निकल जाता है, अगर हम ये सोचने लगें कि क्या पता यार उसकी कोई मेडिकल इमरजेंसी हो, वो हॉस्पिटल की तरफ जा रहा हो, या फिर उसकी माँ जो है वो बीमार हो, उसको अभी अभी फोन आया हो, सडनली हमारा गुस्सा खत्म हो जाता है। क्यों? इसी को कहते हैं एम्पैथी का जादू। जैसे ही अगले इंसान के you know एक पर्सपेक्टिव से, एक पॉइंट ऑफ व्यू से आप चीजें सोचने लगते हो ना, तो चीजें कहीं ना कहीं ना थोड़ी सी लेस कॉम्प्लिकेटेड लगने लगती हैं। कहीं ना कहीं वो जो गुस्सा हो रहा था ना, मतलब ऐसे मुक्का मारने वाला, वो गुस्सा थोड़ा सा कम हो जाता है। बस इसी के साथ हमारे अगले एपिसोड में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक के बारे में जो I think इस किताब में मेरा one of the most favourite moments था। एक रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स आना कब शुरू होती हैं? इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। वेल, इसका जो जवाब है वो भी काफी थॉट प्रोवोकिंग है। क्या है, सुनते हैं अगले एपिसोड में। आपका इंतजार रहेगा। बड़ा ही सिंपल सा, क्यूट सा और one of my favourite episodes में से एक है ये। देखिए जनाब, सवाल बड़ा ही सिंपल सा है। अक्सर रिलेशनशिप्स में लड़ाइयां क्यों होती हैं या फिर एक रिलेशनशिप जो है उसमें प्रॉब्लम्स आना कब स्टार्ट होता है। अब देखो, प्रॉब्लम्स आना, लड़ाई होना, इन सब के पीछे बहुत सारी वजहें होती हैं, लेकिन यहां पर बात हो रही है कि मोस्ट ऑफ the times कब या क्या ऐसी चीज होती है जिसके कारण वो लड़ाई जो है वो कॉज होती है, यानी लड़ाई की वजह क्या होती है। वेल, समझते हैं।
हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं हावर्ड सी कटलर और द दलाई लामा जी की लिखी किताब द Art Of Happiness की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। अच्छा एक बात बताओ, किसी से प्यार व्यार करते हो? मतलब वो कहते हैं ना इश्क विश्क करते हो क्या किसी के साथ? अगर ऐसा है, मतलब कोई इंसान है आपकी लाइफ में, हो सकता है आपकी लाइफ में कोई पार्टनर हो, किसी की शादी हो चुकी हो, कोई रिलेशनशिप में, जैसी भी कंडीशन हो आपकी, सवाल बड़ा सिंपल सा है। वो जो भी इंसान है ना, समवन स्पेशल जिसे हम कहते हैं, वो इंसान स्पेशल क्यों है आपके लिए? वो इंसान, मतलब आप कहते हैं ना कि आप उससे प्यार करते हैं, क्यों करते हैं? वजह क्या है? काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये, क्योंकि जब कोई आपसे सवाल करता है तो आप कई सारे जवाब देते हैं, और खासकर हमने बॉलीवुड मूवीज में कहा है, कैसे प्यार नहीं करूं यार उससे मैं, उसकी वो नीली नीली आंखें, उसके वो जुल्फें, फालतू बातें, एकदम फालतू बातें। आप उससे प्यार क्या सिर्फ फिजिकल रीजंस के लिए करते हैं? क्या ये, ये कोई रीजन होता है कि किसी की जुल्फें जो है वो लहरा रही हैं तो बस हो गया प्यार, या फिर किसी की जो आंखें हैं उसका कलर जो है नीला है, ब्लू है, तो हो गया प्यार, बस इतना ही रीजन है? ये थी आपके प्यार करने की शुरुआत। जनाब अगर ये वो रीजंस हैं जिसके कारण आप किसी से प्यार करते हैं, तो माफ कीजिएगा, आपका जो प्यार है यानी आपका जो लव है वो सिर्फ और सिर्फ शारीरिक है, फिजिकल है। अगर आप किसी पे ऐसे इश्क छिड़कते हैं, प्यार छिड़कते हैं, वो कहते हैं ना यार वो मेरी क्रश है, क्यों है वो आपकी क्रश? क्या उसने कोई ऐसा काम किया जो आपको बहुत अच्छा लगा, या फिर सिर्फ और सिर्फ क्योंकि अगला इंसान दिखने में अच्छा है तो हमने उसको अपना क्रश बना दिया? ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यही वो रीजन है कि कई बार कई सारे रिलेशनशिप्स, इवन कई सारी शादियां प्रॉब्लम्स की तरफ चली जाती हैं। अब रिलेशन की शुरुआत में अगर आप अगले इंसान के साथ सिर्फ और सिर्फ फिजिकल नीड्स के कारण गए हो, तो माफ कीजिएगा यार, कुछ समय बाद जो भी वो सारी बातें होती हैं वो गायब हो जाती हैं। अब बात आती है अगले इंसान के इनर इमोशंस की, उसकी अंदर की फीलिंग्स की, कि भाई वो एक्चुअली में किस तरह का इंसान है। अब उस टाइम पे अगर आपको वो इंसान पसंद नहीं आया तो इवेंचुअली लड़ाइयां अपने आप होती है। अब इस किताब में हम ये रिलेशनशिप की गाइडेंस क्यों देने की कोशिश कर रहे हैं? सिंपल सी बात है, आपने हैप्पीनेस गलत तरीके से ढूंढा। उस इंसान के साथ आपको लगता था कि आप खुश हैं, दरअसल आप उसके साथ खुश नहीं हैं, आप उसे देखकर खुश हैं। आप किसी ऐसी वजह से खुश हैं जो उसके अंदर से नहीं आती, बल्कि उसकी बाहरी रूप है, उसका अपीयरेंस है। जनाब ये फिजिकल नीड्स या फिर जो फिजिकल चीजें होती है, जो मटीरियलिस्टिक चीजें होती हैं, इनसे आपको कभी भी एक लॉन्ग लास्टिंग हैप्पीनेस नहीं मिल सकता। अगर आप चाहते हैं कि आप एक्चुअली में एक हैप्पी रिलेशनशिप में जाएं, तो इससे पहले कि आप किसी के साथ रिलेशनशिप में जाएं, बड़े क्लियर क्लियर शब्दों में खुद से ये सवाल पूछें कि मुझे अगर इससे प्यार है तो क्यों है। आज से कुछ ही एपिसोड्स, ओह सॉरी, अभी से कुछ ही एपिसोड्स पहले हमने बड़े ध्यान से समझा कि मेडिटेशन कितना जरूरी होता है। मेडिटेशन मतलब पास्ट को देख के मेडिटेट करना। क्यों हो रहा है हमें इस इंसान से प्यार? अगर रीजन सिर्फ और सिर्फ फिजिकल है तो बाबू वहां पे इन्वॉल्व नहीं होना, उसे प्यार नहीं कहते। वहां आपको हैप्पीनेस नहीं मिलेगी, वो एक टेम्पररी हैप्पीनेस है, कुछ समय में गायब हो जाएगी। जब गायब हो जाएगी उसके बाद क्या करोगे?
लड़ाई। और ये होती है मोस्ट ऑफ द रिलेशनशिप्स का रूट प्रॉब्लम। अगले इंसान को हम समझ नहीं पाते, जान नहीं पाते, उसके पहले हम कमिटमेंट कर देते हैं, बाद में हम दूसरों के वो नहीं होते, एक हमारी बातें नहीं मिल रही, हमारी वाइब्स नहीं मिल रही, we wanted different things in life. नहीं जी, you wanted different things in life पहले से, बस पहले आपने उससे रिलेटेड बात नहीं करी। तो ऐसा है, अपने अंदर कृपया करके इस तरह की लड़ाई का रीजन ना रखें। लड़ाई का दूसरा रीजन बड़ा ही सिंपल सा होता है, जब हम अपने अंदर से कंपैशन को बाहर निकाल देते हैं। मतलब अगले इंसान ने कुछ किया, ऐसे कैसे कर दिया, अब मैं नाराज हो जाऊंगा। अरे नहीं यार, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से भी सोच के देख, हो सकता है उसने जो बात करी हो या जो उसने काम किया हो उसके पीछे उसकी कोई वजह रही हो। तो अपने अंदर एम्पैथी रखें और अगले इंसान के साथ रिलेशनशिप में जाने से पहले बहुत ध्यान से सोचें कि मुझे अगर इससे प्यार है तो क्यों है। अब इसी के साथ हमारे अगले एपिसोड में हम जानने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक के बारे में जिसको हम लोग काफी ज्यादा अवॉइड करते हैं अपनी लाइफ में। इसे कहते हैं कि जब हमारी जिंदगी में कुछ बुरा हो, जब हम सफर कर रहे हो अपनी जिंदगी में, hindi वाला नहीं इंग्लिश वाला, तो उस सफर के दौरान, उस पीड़ा के दौरान हम अपनी लाइफ को कैसे फेस करें, हम उस प्रॉब्लमेटिक टाइम को किस तरह से फेस करें। देखते हैं अगले एपिसोड में, आपका इंतजार रहेगा। इस एपिसोड को शुरू करने से पहले मैं एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं। अगर आप किसी ऐसे को जानते हैं जो अपनी जिंदगी में किसी को इस दुनिया से खोया हो और वो उस बात को एक्सेप्ट करने में या उस, उस बात से मूव ऑन करने में और इन जनरल उस पूरे इवेंट से डिस्टर्ब्ड हो और ये नहीं समझ पा रहे हो कि उसके आगे कैसे बढ़े, तो ये एपिसोड उन्हें सुनाइएगा, क्योंकि ये एपिसोड सिर्फ और सिर्फ एक एपिसोड नहीं बल्कि एक मैसेज है, एक लेटर है। शायद ये लेटर जब उन तक पहुंचे तो उनको कुछ आंसर्स मिल जाएं, शायद। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं हावर्ड सी कटलर और द दलाई लामा जी की लिखी किताब द Art Of Happiness की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। एक कहानी है लॉर्ड बुद्धा की, जब वो किसा गौतमी नाम की एक औरत से मिलते हैं। इस औरत ने अभी अभी अपने इकलौते बेटे को खोया होता है, लेकिन उसके जाने के बाद भी वो औरत एक्सेप्ट नहीं करती कि उसके बेटे की मौत हो चुकी है। तो वो घर से घर, डॉक्टर से डॉक्टर ढूंढती रहती है, उनसे पूछती रहती है कि ऐसी कोई अगर दवाई हो जिससे मेरा बेटा वापस जिंदा हो सके तो प्लीज। ऐसे ही करते करते वो बुद्धा के पास पहुंची। जब उनके पास आई तो बुद्धा ने उनसे पूछा कि क्या जरूरत है आपकी। उन्होंने अपनी जरूरत बताई, एक दवाई चाहिए, बेटे को वापस जिंदा करना है। बुद्धा ने कहा कि मैं ये दवाई बना सकता हूं। उसने कहा खुशी का ठिकाना नहीं। उन्होंने कहा कि बस इसके लिए मुझे एक स्पेशल इंग्रेडिएंट चाहिए, अगर वो आपको मिल जाए तो कोई दिक्कत नहीं। बोला आप जो बोलेंगे मैं ला दूंगी। बुद्धा ने कहा कि आपको सरसों के बीज लाने पड़ेंगे, बस इतना ही। हाँ, लेकिन एक कंडीशन है, ये सरसों के बीज उस घर से होने चाहिए जिस घर में आज तक किसी का बेटा ना मरा हो, बेटी ना मरी हो, हस्बैंड वाइफ ना मरे हो, घर का कोई नौकर ना मरा हो, पेरेंट्स ना मरे हो, इस तरह का। उसने कहा ठीक है। वो घर से घर से घर ढूंढती रही, लेकिन कहीं पे किसी की बेटी की मौत हो चुकी है, कहीं पे किसी का नौकर मर गया, कहीं पे किसी का पति मर गया, कहीं पे पेरेंट्स मर गए।
सरसों के बीज सबके पास थे, लेकिन ऐसा एक भी घर नहीं था जहाँ पर किसी की मौत ना हुई हो। किसा गौतमी अपने सफ़र में यह बात समझ गई जो लॉर्ड बुद्धा उन्हें बताना चाह रहे थे। उन्होंने एक्सेप्ट किया इस बात को और फाइनली अपने बच्चे का जो फाइनल राइट्स है उसे परफॉर्म किया। देखिए जनाब, ये एपिसोड सिर्फ़ और सिर्फ़ एक बात पे बहुत क्लियर फोकस रखता है। सबसे पहली चीज़, क्या आपको अपनी लाइफ को अब वापस से नॉर्मल करना है? क्या उसे इंप्रूव करना है? या फिर इसी तरह बैठे रहना है बिना एक्सेप्ट किए? देखिए, अगर बिना एक्सेप्ट किए बैठे रहना है तो फिर इस एपिसोड को बंद कर दीजिए। लेकिन याद रखिएगा, इसी के साथ साथ जो गया है, आप उसकी डिसरिस्पेक्ट भी कर रहे हैं। क्योंकि वो इंसान कभी नहीं चाहता कि आप अपनी बची हुई ज़िंदगी इसी तरह बैठे बैठे बर्बाद कर दें। अगर आप चाहते हैं कि आप उनकी डिसरिस्पेक्ट ना करें और किस तरीके से हम आगे बढ़ सकते हैं, किस तरीके से अपनी लाइफ में नॉर्मल हो सकते हैं, तो सबसे पहले एक छोटा सा स्टेप लेना है और उस स्टेप को कहते हैं एक्सेप्ट करना है। कई सारे लोग जब उनके घर में किसी की डेथ होती है, और इस एग्ज़ाम्पल को समझाने के लिए हमारे पास राइटर भाई साहब ने एक रैंडल नाम के एक जनाब का एग्ज़ाम्पल दिया जो उनके दोस्त थे। जब रैंडल अपने पिता को खो जाते हैं कैंसर के कारण, तो उसके बाद उन्होंने तुरंत जो फ्यूनरल के काम थे, अपनी माँ को संभालना, अपनी फैमिली का जो भी बचा कुचा काम था उन सबको देखना, ये सब में वो बिज़ी हो गया। उसे बुरा लगा, लेकिन उसके पापा की जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज थी उसको अपने कंधे पर उठा ली और इसी तरह उसने बड़े बखूबी अपने उस काम को निभाया। बहुत अच्छी बात है, कितनी अच्छी बात है, मतलब ऐसा बेटा होना भी कितनी किस्मत की बात है ना कि पापा के जाते ही सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को अपने कंधे पर ले लिया। करीबन एक दो साल बाद यही रैंडल डिप्रेशन का और एंजाइटी का शिकार हो गया। डॉक्टर्स के पास जब वो गया तो फाइनली एक साइकोलॉजिस्ट ने उसे उसकी तकलीफ बताई। तकलीफ बड़ी ही सिंपल सी थी। रैंडल भाई साहब जो थे वो अभी तक खून के साथ इस बात को एक्सेप्ट करने के लिए रेडी नहीं थे कि उनके पापा अब इस दुनिया में नहीं है। वो किसी ना किसी तरह से खुद को उलझा रहे थे, कहीं ना कहीं खुद को बिजी कर, लेकिन वो एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे, वो रो नहीं रहे थे, वो उस फीलिंग को जो उनके अंदर आ रही थी उसको बाहर आने नहीं दे रहे थे, उसे रोक रहे थे। ये अननेचुरल होता है। इसी तरह से जिस तरह रैंडल ने पॉजिटिव तरीके से खुद को बिजी किया, कुछ लोग नेगेटिव तरीके से इग्नोर करते हैं। नेगेटिव तरीके से मतलब केमिकल्स यूज करके, सिगरेट और दारू पी पी करके, ड्रग्स यूज करते करते। वो क्या करते हैं, अपने दिमाग को एक हमेशा हैलुसिनेटेड स्टेट में और एक ड्रंकन स्टेट में रखते हैं ताकि उनको रियलिटी फेस ना करनी पड़े और उनका दिमाग जो है वो एक इल्यूजन भरी दुनिया को बनाकर रखे। देखिए, इससे आप सिर्फ और सिर्फ उस इंफॉर्मेशन को डीले करते हैं। कब तक डीले? मरने तक? मरने तक इसी तरह दारू और सिगरेट में खुद को डुबा कर रखेंगे? चलिए मान लीजिए, कर लीजिए ऐसा, खुद को सिगरेट और दारू में एकदम भस्म कर दीजिए। बस एक छोटा सा सवाल है, किस एंगल से आप रिस्पेक्ट कर रहे हैं उस इंसान की जो इस दुनिया, मतलब डेफिनेटली जो इंसान है वो तो आपका दुश्मन था, क्योंकि इस तरीके से हम किसी दोस्त और अपने किसी फैमिली वाले की कैसे कैसे रिस्पेक्ट कर रहे हैं? अगर कोई इंसान अब इस दुनिया में नहीं है तो हमें उनकी अच्छी यादों को बनाए रखना है या फिर उनकी यादों में खुद को मार देना है?
देखिए, ये बात कोई भी नहीं कह रहा है आपसे कि जो प्रॉब्लम या जो ट्रेजेडी आपके साथ हुई है वो कोई छोटी बात है या फिर अरे यार मूव ऑन कर लो। नहीं, वो एक बहुत बड़ा हादसा था और हाँ, उससे आपको उभरने में समय लगेगा, लेकिन पहले एक्सेप्ट तो करें उस बात को। खुलकर बैठे, बिना नशा दारू के बैठे और सोचे उस बारे में। मन कर रहा है रोने का तो रोएं, गाली देने का मन कर रहा है तो गाली दे, अपने अंदर की भड़ास निकालें। अकेले बैठने का मन है तो अकेले, किसी के सामने चिल्लाने का मन है तो किसी को अपने सामने बिठाएं और जो बोलना है उसे बोलकर निकालें। लेकिन उस बात को एक्सेप्ट करें। अगर आप एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे हो, आप उसी साइकिल में खुद को घुमाते जाओगे, घुमाते जाओगे और उस चीज का कभी एंड नहीं होगा। इससे उभरने के लिए दो बहुत इंटरेस्टिंग तरीके हैं जो अक्सर लोग अपनाते हैं। सबसे पहला, जो लोग रीबर्थ में बिलीव करते हैं, यानी पुनर्जन्म में बिलीव करते हैं, उनका यह मानना होता है कि भले ही वो हमसे दूर चले गए, लेकिन अब वो दोबारा से पैदा होंगे, शायद कहीं ऑलरेडी पैदा हो चुके हैं और अब वो एक दूसरे अवतार में है, दूसरे फॉर्म में है और उनकी जिंदगी वापस से शुरू हुई है। अगर आप रीबर्थ के कॉन्सेप्ट में बिलीव नहीं करते या फिर इस कॉन्सेप्ट से आपको सुकून नहीं मिल रहा है, तो एक और तरीका है। अक्सर जो इंसान बड़ा इस दुनिया से जाता है, उसकी कुछ ख्वाहिशें होती हैं जो पूरी नहीं हो पाती, उसकी कुछ इच्छाएं, कुछ हॉबीज, कुछ पैशन। अगर आप कंफर्टेबल हैं तो एक लिस्ट बनाइए, एक लिस्ट जो उस इंसान ने बनाई होती है अगर उसे पता होता है कि उसके पास समय कम है, और अब उन लिस्ट में लिखे हुए चीजों को आप पूरा कीजिए। जब आप you know अगर मान लीजिए उन्हें एक पहाड़ चढ़ने का मन था और जब आप उस पहाड़ को चढ़ रहे हैं, इमेजिन कीजिए कि वो आपके साथ में है। पहाड़ जरूर आप चढ़ रहे हैं, लेकिन एक्सपीरियंस वो इंसान भी ले रहा है। जब उस पहाड़ की चोटी पर पहुंचे तो महसूस करें कि उसे कैसा लग रहा होगा कि उसका दोस्त, उसका बेटा या उसका हस्बैंड या उसकी वाइफ उनका सपना पूरा कर रही है। सिंपल सी बात है यार, एक्सेप्ट करने के बाद आपको किसी ना किसी तरीके से उनकी रिस्पेक्ट करते हुए खुद को आगे बढ़ाना जरूरी है। क्यों? Because life moves on. मुझे पता है डिफिकल्ट है, लेकिन लाइफ मूव्स ऑन। और अगर आप वहीं खड़े रहेंगे, खुद को उसी तरीके से टॉर्चर करते रहेंगे, तो ये किसी भी रूप में, किसी भी एंगल से उस गए हुए इंसान की रिस्पेक्ट नहीं होती। तो प्लीज यार, मैं सुन तो नहीं सकता आपको, लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि इस ऑडियो को सुनने के बाद आपको इतना तो महसूस हो गया होगा कि मैं आपसे क्या बात करना चाहता हूं। अगर हो गया तो ठीक है, हम अपने अगले एपिसोड पर चलते हैं, क्योंकि अगला एपिसोड का टॉपिक इससे भी ज्यादा डिफरेंट है। अभी हम बात कर रहे हैं किसी और के चले जाने से जो हमारे ऊपर गम आता है, जो पीड़ा आती है, जिसको हम इंग्लिश में सफरिंग कहते हैं। लेकिन कुछ ऐसी सफरिंग्स भी होती है जो इंसान खुद के ऊपर लादता है। जी हाँ, उसे कहते हैं सेल्फ क्रिएटेड सफरिंग्स। ये क्या होती है, अगले एपिसोड में आपका इंतजार रहेगा। और हाँ, मूव ऑन यार, थोड़ा समय लगेगा, लेकिन उनकी रिस्पेक्ट करते हुए move on in your life and try to be happy.
और इसी तरह से वो अपने एक एनकाउंटर के बारे में बताते हैं। तो उनके जो पेशेंट थे भैया, वो आए एकदम बढ़िया वेल ग्रूम्ड हैं, बाल वाल एकदम जमे हुए हैं, एकदम एक सूट वगैरह सब पहने हुए हैं अरमानी का, और एकदम he is very well dressed और एकदम प्रेजेंटेबल से आए हुए हैं। वो आकर के सामने बैठे, इन्होंने भी वेलकम किया। वो बैठे और जो स्टैंडर्ड प्रोसीजर्स होते हैं, बेसिक से सवाल जवाब होते हैं, नाम पता, एड्रेस और आप कहाँ से हैं, आपकी पढ़ाई वगैरह वगैरह जैसे क्वेश्चंस चल रहे थे कि इतने में वो इंसान चिल्लाया, गाली देकर चिल्लाया। एंड it उसका पूरा जो एंगर था ना वो उसकी बीवी को लेकर के था। उसने मेरे पे चीट किया, हाउ डेयर शी, मैंने उससे प्यार किया था बट इस तरीके से उसने रीपे किया मुझे। और उसके बाद वो अपनी बीवी को अलग अलग तरीके से गाली देने लगा कि ये वो क्यों किया उसने मेरे साथ ऐसा, ये सही बात है। कोई जब आप पर चीट करता है तो उसका रिएक्शन कुछ हद तक ऐसा ही होता है। ये भी यहाँ पे आराम से शांति से बैठकर सुन रहे थे, हावर्ड जी सुन रहे थे। फाइनली उन्होंने सवाल पूछा कि डिवोर्स को हुए कितना टाइम हो चुका है? तब उन्होंने कहा लास्ट में सेवनटीन ईयर्स हो जाएगा। व्हाट? सेवनटीन ईयर्स। जिस बात को लेकर वो इंसान नाराज था वो बात सत्रह साल पहले की है। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं हावर्ड सी कटलर और दलाई लामा जी की लिखी किताब द Art Of Happiness की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। ये कहानी हमारे आज के टॉपिक से सीधे सीधे रिलेटेड है। इसे कहते हैं सेल्फ क्रिएटेड सफरिंग। क्यों कहते हैं सेल्फ क्रिएटेड सफरिंग? क्योंकि यहां पर हम अपने आप को प्रॉब्लम में, गिल्ट में, गुस्से में रखे हुए हैं किसी और के कारण। वो इंसान को हम पे चीट करना था, वो चीट कर दिया। उस इंसान को किसी और के साथ जाना था, वो इंसान चला गया। उसे हमें डिवोर्स देना था, उसने डिवोर्स दे दिया। हम क्या कर रहे हैं? हम खुद को मारे जा रहे हैं, मारे जा रहे हैं, मारे जा रहे हैं। हम गुस्सा किए जा रहे हैं, उसने मेरे साथ कैसे किया, कैसे किया। और यहीं पे ये इंपॉर्टेंट सवाल उठता है, बट इट्स नॉट फेयर. जनाब, सारा का सारा खेल यहीं से शुरू होता है कि ये फेयर नहीं था, मैंने तो उससे प्यार किया, उसने चीट क्यों किया? दैट वाज नॉट फेयर, ये सही नहीं था। बिल्कुल सही बात है, मैं हंड्रेड परसेंट आपकी बात से एग्री करता हूं। इवन मैं नहीं, हावर्ड जी, दलाई लामा जी दोनों आपकी बात से एग्री करते हैं। तो यहां पे एक सवाल है, भाई अगला इंसान खराब है ना कि उसने आप पे चीट किया, तो ये आप खुद को क्यों पनिश किए जा रहे हो? भाई वो इंसान अपनी जिंदगी में आगे बढ़ गया, लेकिन आप अभी तक खुद को वहीं रोके हो सत्रह साल पहले। आपने अपनी लाइफ के कितने सारे अमेजिंग एक्सपीरियंसेस मिस किए हैं, आपको अंदाजा भी है? जस्ट बिकॉज आपका दिमाग बार बार ये सही नहीं था, ये सही नहीं था। हाँ ये सही नहीं था, लेकिन वो इंसान भी तो सही नहीं है, तो क्यों उसके बारे में सोचना? अगर वो इंसान गलत था तो सही के पास जाओ ना। यार देखो, प्रॉब्लम है, थोड़ा सा चिल्लाने का मन है, चिल्लाओ, लेकिन खुद को उसी जगह पे डाल के उस कैसेट को रिवाइंड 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 करके चलाने में अगले इंसान को कुछ भी नहीं होने वाला। प्रॉब्लम आपको हो रही है, आप परेशान हो रहे हैं, और ऐसा है सिर्फ और सिर्फ तकलीफ में आप हैं। साइकेट्रिस्ट हो, दोस्त हो, आपके माँ बाप हो, वो ज्यादा से ज्यादा आपको सुनेंगे, लेकिन असल जिंदगी में जो प्रॉब्लम हो रही है वो तो आप ही के है ना। अब यहां से हम गाड़ी को आगे बढ़ाते हैं गिल्ट की तरफ।
अभी हमने देखा कि किस तरीके से इंसान अपने अंदर गुस्से को दबा कर रखता है, लेकिन यहीं पे हमारा जो अगला इमोशन है वो और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग है कि हमने कोई गलती करी होती है और उसका हमें गिल्ट हो जाता है। और इसमें कोई बुरी बात नहीं है, गिल्ट जिन लोगों को नहीं होता दरअसल वहां पर होती है कि भैया इतनी गलत चीज करी और उसके बाद इस बात का गिल्ट भी नहीं है। अब गिल्ट होने में कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन जनाब एक समय तक गिल्ट होता है। कब तक किसी बात का हम अपने सीने लेकर के आप बैठे रहेंगे? अब प्रॉब्लम क्या है, जब आप इस गिल्ट को लेकर के बैठे रहते हैं ना, तो माफ कीजिएगा लेकिन हैप्पीनेस की एंट्री कहां से होगी? जहां से हैप्पीनेस को आपकी जिंदगी में आना है वहां तो आपने गिल्ट महाराज को बिठा करके रखा है। ऐसे बात नहीं बनेगी। देखो क्या होता है ना, जब आप लोग ये गिल्ट में रहते हो या फिर एक सेल्फ क्रिएटेड सफरिंग में रहते हो ना, तो कुछ चीजें होने लगती है। मैं बता रहा हूं, बड़े ध्यान से ऑब्जर्व कीजिएगा। आप ना ओवरली सेंसिटिव हो जाते हैं, हर दूसरी चीज को ना एकदम दिल पे लेना शुरू कर देते हैं, हर दूसरी तीसरी बात पे ओवर रिएक्ट करते हैं, ओवर एक्ट करना शुरू कर देते हैं। ये क्यों होता है पता है? दरअसल वो चीज आपको बॉदर कर ही नहीं रही है, आपको इस बात से तकलीफ ही नहीं है कि भैया चक्कर जो थी वो चाय में कम थी या फिर गलती से खाने में नमक थोड़ा ज्यादा हो गया, आपको इस बात से इतना बॉदर नहीं है। प्रॉब्लम यह है आप अपने अंदर किसी बात को दबा कर बैठे हो और उस चीज की जो भड़ास है वो आप उन छोटी छोटी चीजों में निकाल रहे हो। अब इसमें नुकसान किसका है? आप ही का। तो सिंपल बात है बॉस, अगर खुश रहना है सबसे पहली चीज, किसी और ने अगर गलत किया तो उसको हम नहीं लेंगे भाई, उसने गलत किया और हम अपनी जिंदगी बर्बाद कर दें, वाह भाई। इसी तरीके से अगर आपसे कोई गलती होगी, आप जाएं, माफी मांगें, गिल्ट भी फील करें, बुरा भी फील करें, लेकिन एक लिमिट तक। ये नहीं कि अपनी बची हुई पूरी जिंदगी आपको उसी बात को सोचते सोचते बितानी है। आखिरी में बात आती है रेजिस्टिंग चेंज करके। जनाब ये चेंज ना एक ऐसी चीज है जो जब आपकी लाइफ में हो रही हो ना तो इसे होने देना चाहिए। अब मैं हर चेंज की बात नहीं कर रहा, मैं नेगेटिव चेंजेस की बात नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूं नेचुरल चेंजेस की। एग्जाम्पल के तौर पे अब एक कपल था, अब वो कपल जो था वो फाइनली एक डिवोर्स लेने के लिए आया। जब डिवोर्स लेने के लिए वो दोनों के दोनों सामने बैठे थे तो उन्होंने पूछा, भाई डिवोर्स ऐसे ही तो मिल नहीं जाता, क्या हो गया, क्या दिक्कत? तब उन लोगों ने बताया दरअसल हम दोनों एक दूसरे की रिस्पेक्ट बहुत करते हैं, लेकिन अब हमारे बीच में वो प्यार नहीं रहा जो पहले रहता था। मतलब रहते हैं साथ में लेकिन कोई स्पार्क नहीं है, कोई ये नहीं है। काफी लंबा प्रोसीजर चला उनके डिवोर्स का, लेकिन एंड में फाइनली उन्हें उनका डिवोर्स मिल गया। लेकिन डिवोर्स मिलने के बाद ये नहीं एक दूसरे का गला नोच रहे हैं, इट्स जस्ट दैट कि उन्हें पता चलने लगा धीरे धीरे कि अब वो एक दूसरे के लिए कॉम्पैटिबल नहीं है, उनको एक दूसरे की शायद आदतें पसंद नहीं आ रही, उनको समझ में आ गया कि हम दोनों एक दूसरे के लिए सही नहीं है, तो बची हुई जिंदगी क्यों बर्बाद करें। यहां पर किताब के राइटर्स आपसे ये नहीं कह रहे हैं कि अगर तकलीफ है रिलेशनशिप में तो डिवोर्स ले लो, बल्कि आपसे ये कह रहे हैं जब लाइफ में चेंजेस आते हैं उन्हें रेजिस्ट मत करो अननेसेसरीली। क्योंकि देखो आज हो सकता है आप आंख बंद करके बोलो अरे ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन कभी तो आंख खोलोगे, जिस दिन आंख खोलोगे उस दिन अनकंफर्टेबिलिटी होगी, जिस दिन अनकंफर्टेबिलिटी होगी उस दिन प्रॉब्लम्स धीरे धीरे बढ़ने लगेंगी। तो जबरदस्ती किसी बात को अननेसेसरीली डिले करना भी एक गलत बात है। छोटे छोटे चेंजेस को हमें जरूर देखना चाहिए, लेकिन नेचुरली जो चेंजेस आ रहे हैं और आपको लग रहा है यार ये चीज अब मेरे कंफर्ट लेवल के बाहर है, तो वहां पे उस चेंज को एक्सेप्ट करना जरूरी है। कई बार चेंजेस हमारे लिए थोड़े से नेगेटिव होते हैं तो हम उनसे दूर हट जाते हैं, लेकिन कई बार ना हम चेंजेस से थोड़ा डरते हैं, पर जब वो चेंज फाइनली हम एक्सेप्ट करते हैं तो लगता है कि ये एक्चुअली बेटर था। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे एक नई कॉलोनी में शिफ्ट कर लेना, या फिर आपको ऐसा लगना कि यार मेरी पुरानी वाली जॉब ही अच्छी थी, नई वाली अच्छी होगी कि नहीं होगी, शायद वो ज्यादा अच्छी निकल जाए, क्या पता। लेकिन ये पता तो तभी चलेगा ना जब आप उस चेंज को एक्सेप्ट करोगे। तो चेंज एक्सेप्ट कर लिया, गिल्ट को जिंदगी से निकाल दिया, और अगर कोई और आपके साथ कुछ बुरा कर रहा है तो ज्यादा नहीं चिल्लाना है। हाँ माना उसने गलत किया, आपने अपने दोस्तों के सामने गालियां दी, लेकिन बात खत्म।
उसी की बात को लेकर बैठे रहोगे तो सत्रह साल बीत जाएँगे और वहीं आपका कैसेट चलता रहेगा और अगला इंसान अपनी जिंदगी में बहुत आगे निकल जाएगा। ऐसा नहीं, आपको भी खुश रहना है, ये आपका हक है। तो हमने ये सारी बातें समझ ली, सफरिंग का टॉपिक हमने अच्छे से इन डेप्थ पढ़ लिया। अब बात आती है पर्सपेक्टिव की। वो कहते हैं ना पॉइंट ऑफ व्यू, इसे क्यों कहना है और ये क्यों इतना इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है इस किताब का, वो हमें अगले एपिसोड में पता चलेगा। आपका इंतजार रहेगा। <laughs> इस दुनिया को देखने का नजरिया बदल के देखो, पूरी की पूरी दुनिया ही बदल जाएगी। जनाब, इस किताब का अगर एक सबसे इंपॉर्टेंट ब्रह्मास्त्र है तो वो ये लाइन है। अब ये लाइन इस किताब में नहीं लिखी थी, लेकिन इस चैप्टर में और अलग-अलग चैप्टर्स में जिस तरीके से पर्सपेक्टिव पे बहुत ध्यान दिया गया है ना, तो उसका जो एक लाइन में अंडरस्टैंडिंग है वो यही है। आप अपना नजरिया बदल के देखिए और सडनली कई सारी चीजें जो आपको बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा हो, वहाँ चीजें बड़ी नॉर्मल सी हो जाती हैं। हमने पहले वाले चैप्टर में भी देखा, लेकिन यहाँ पे हम एक दूसरे एंगल से समझेंगे। क्या है वो एंगल? वेल वेट यार। <laughs> हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन और आप सुने हैं हावर्ड सी कटलर और द दलाई लामा जी की लिखी किताब द Art Of Happiness की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। अब इमेजिन कर लो कि आपके सामने एक दुश्मन है और ये दुश्मन आपके साथ कुछ लाइफ में गलत कर रहा है। तो अब आपने उसके साथ लाइफ में कुछ गलत कर दिया, इसके बाद क्या होगा? अरे यार, अगर बॉलीवुड मूवीज देखी हो ना तो सबको पता है इसके आगे क्या होता है। फिर सामने वाला रिवेंज लेगा, फिर आप रिवेंज लोगे, फिर सामने वाला रिवेंज लेगा और ये गाड़ी चलती रहेगी। अब ये साइकिल जब चल रहा होता है तो ऑनेस्टली नुकसान किसका हो रहा होता है? देखिए, ये नहीं कहा जा रहा कि अपने राइट्स के लिए खड़ा नहीं होना चाहिए या फिर जहाँ आपको लगता है कि आप सही हैं वहाँ खड़ा नहीं होना चाहिए, लेकिन सवाल ये है जिस लड़ाई को आप लड़ रहे हैं उसको लड़ के ऐसा तो नहीं कि अगर उसे नहीं लड़ा होता तो जो मेंटल पीस आपको मिलती वो शायद ज्यादा जरूरी थी। एक एग्जाम्पल समझते हैं, नॉर्मल सी बात है, एक फ्लाइट में हमारे जो <laughs> सॉरी हमारे फ्लाइट में जो राइटर भाई साहब है वो ट्रैवल कर रहे थे, तो वो होता है ना कि मतलब वो अपना जो हाथ रखने का, जो रेस्ट करने का जगह होता है वो एक होता है। तो लेफ्ट साइड में इनके एक आंटी जी बैठी हुई थी, तो उन्होंने अपना हाथ रख दिया, तो इन्होंने भी अपना हाथ रख दिया, और कहीं ना कहीं ना वो सीट को लेकर के वो एक होता है ना कि नहीं वो वहाँ पे मैं हाथ रखूँगा, मैं हाथ रखूँगा। मतलब अब ये बड़े आदमी है यार, साइकियाट्रिस्ट है, लेकिन उसके बावजूद वो छोटी छोटी फीलिंग की मेरे वाली जगह में हाथ कैसे रखा, एंड वो लेडी को लेफ्ट साइड हाथ रखना चाहिए था, लेकिन उसने दोनों हाथ शायद रख दिए। तो उनको ना गुस्सा आने लगा हर दूसरी चीज पे कि ये कैसे बैठी हुई है, हाँ इसका एटीट्यूड तो देखो, हाँ चेहरा तो देखो, मतलब हर चीज के अंदर वो कमियाँ निकालने लगे। और उसी के साथ उन्होंने एक डीप ब्रेथ लिया और ये रियलाइज किया कि भाई देखो नहीं नहीं, नहीं मुझे नहीं लड़ना। अब इसके पीछे की वजह दलाई लामा जी थे, उनके लेक्चर्स थे या फिर कोई लाइफ का और एक्सपीरियंस। एनी how उन्होंने एक डीप ब्रेथ लिया और उन्होंने इमेजिन करना शुरू किया, मुझे एक्चुअली में किस बात से प्रॉब्लम है। हाथ उन्होंने रखा हुआ है, ये बात मुझे पसंद नहीं आ रही। ए, मुझे इनके क्या पैर पसंद नहीं आ रहे? नहीं नहीं नहीं, पैर से कोई दिक्कत नहीं है। क्या मुझे इनकी आँखें पसंद नहीं आ रही? धीमे से उठ के आँखें देखी, नहीं नहीं, आँखों से भी ज्यादा दिक्कत नहीं है। क्या मुझे इनके बाल पसंद नहीं आ रहे? नहीं नहीं, बालों से भी कोई खास दिक्कत नहीं है। इवेंचुअली ये फालतू से एक्सपेरिमेंट करते हुए उन्होंने ये रियलाइज किया कि नहीं नहीं, मुझे सिर्फ वो हाथ वाली बात से प्रॉब्लम है, अब बाकी किसी चीज से कोई दिक्कत नहीं है। अब इवन तो सुन के ही बहुत फालतू बात लगती है, लेकिन रियलिटी ये है, आपका दिमाग ना टू डू की लिस्ट की तरह चलता है। जब वो देखता है कि अगले की लिस्ट में सिर्फ और सिर्फ एक खामी लगी हुई है तो उसको लगता है अगला इंसान एक विलन है। वहीं पे जब आप देखते हैं कि मैक्सिमम चीजों से आपको दिक्कत नहीं है, बस एक चीज से प्रॉब्लम हो रही है, तो आपका दिमाग ना थोड़ा सा हाँ ठीक है जाने दो वाले एटीट्यूड को रखने लगता है। देखो फिर से मैं कह रहा हूँ, ये मतलब नहीं है कि आपको अपने राइट्स के लिए खड़ा नहीं होना चाहिए, जहां कुछ गलत हो रहा है तो आपको बोलना नहीं चाहिए, लेकिन क्या ये लड़ाई लड़ने वाली थी? क्या इस लड़ाई के रिजल्ट से जो चीज आपको मिली उसके बदले अपने मेंटल पीस को सैक्रिफाइस करना वर्थ इट था? ये सवाल पूछ के देखिए। अब यहां पर इन लड़ाइयों को कम करने के पीछे एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और उसे कहते हैं फ्लेक्सिबल थिंकिंग। हमारे और हमारे पेरेंट्स की जनरेशन के बीच में जो ये ग्रेट ग्रैंड कैनियन टाइप का एक जनरेशन गैप है ना, इसको जोड़ने का एकदम प्रॉपर फेविकॉल वाला तरीका अगर कुछ है तो वो यही है, फ्लेक्सिबल थिंकिंग। फ्लेक्सिबल थिंकिंग का सिंपल सा मतलब क्या है? मैं अकेला इस दुनिया में सही हूं? नहीं। मेरे तरीके से इस दुनिया को चलना चाहिए? नहीं। मैं जैसे सोच रहा हूं वैसे मेरे बच्चे क्यों नहीं सोचते या वैसे मेरे पेरेंट्स क्यों नहीं सोचते? नहीं भाई, सबका अपना अपना एक पर्सपेक्टिव होता है। आपका छह किसी का नौ होता है। इस बात को जब हम लोग रियलाइज कर लेते हैं ना कि भाई यार चीजें डिफरेंट डिफरेंट भी हो सकती हैं, उसके बाद आती है जिंदगी में सुकून। देखो यार, तीन चीजें आपको सिंपल सी याद रखनी है। नंबर वन, मैं एक ह्यूमन बीइंग हूं, यानी कि मैं एक इंसान हूं। नंबर दो, मुझे अपनी जिंदगी में खुश रहना है और मुझे लाइफ में सफर नहीं करना। नंबर तीन, दूसरे इंसानों को मेरी तरह उनको भी अपनी जिंदगी में खुश रहना है और उनको भी अपनी जिंदगी में सफरिंग नहीं चाहिए। बात खत्म। फ्लेक्सिबल थिंकिंग का मतलब जियो और जीने दो। अब इसका फायदा कैसे होता है? जब आप अपनी लाइफ में इसको धीरे-धीरे इंप्लीमेंट करने लगते हो ना, तो आपके आसपास के लोग आपसे बहुत ज्यादा कंफर्टेबल होने लगते हैं, क्योंकि उन्हें रियलाइज होता है कि अगर वो अपनी बात को लाके आपके सामने रखें तो आप अपनी बात को उसके ऊपर ओवरलैप करके नहीं बोलोगे, आप उनकी आइडेंटिटी की रिस्पेक्ट करोगे। और ये करना बॉस बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आप एक ऐसे इंसान हो ना जिसे नैरो माइंडेडनेस कहते हैं कि नहीं मैं तो ऐसे ही चलूंगा, दुनिया को भी ऐसे ही चलना चाहिए, माफ कीजिएगा, हैप्पीनेस आपकी डिक्शनरी में नहीं आ सकती, क्योंकि आपकी जिंदगी की प्रॉब्लम ना आप नहीं होंगे, आपकी जिंदगी की प्रॉब्लम हमेशा लोग होंगे। कि अरे देखो ना उसने ऐसा किया इसलिए मैं खुश नहीं हूं, वो ऐसा नहीं कर रहा इसलिए मैं खुश नहीं हूं। यही तो प्रॉब्लम है यार। अपने को क्या करना है? अपने को खुश रहना है, अपने को चिल रहना है। तो चिल रहने का सिंपल सा रूल, जियो और जीने दो। दूसरों जो काम करना चाहते हैं कि यार उनको उनका काम करने दो, ठीक है ना। अगर उनके काम से आप इफेक्ट हो रहे हो और आपको प्रॉब्लम हो रही है तो अलग बात है, लेकिन जबरदस्ती उनकी जिंदगी में घुस के उनकी जिंदगी पे लेक्चर देना गलत बात है। अब इसके बाद हमारी गाड़ी पहुंचती है पेन और सफरिंग का मतलब क्या होता है, अगले एपिसोड में आपका इंतजार रहेगा। Doctor Martin Luther King junior ने एक बड़ी इंटरेस्टिंग लाइन कही थी। वैसे तो उन्होंने कई सारी इंस्पायरिंग बातें कही, पर ये उनमें से थोड़ी हटके। उन्होंने कहा, हर वो चीज जो मुझे मार नहीं पाती वो मुझे और ज्यादा ताकतवर बना देती है। इंग्लिश में से कहते हैं, what does not destroy me makes me stronger. जनाब बात बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग है। आपकी लाइफ में जब भी सफरिंग आती है ना तो आपको जरूर बुरा लगता है, आप थोड़ा सा पीछे हो जाते हैं, खुद को बचाने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसी के साथ साथ जब आपकी जिंदगी में प्रॉब्लम आती है तो आपका जो सबसे बेस्ट रूप होता है ना वो बाहर निकल के आता है। अब एक एग्जाम्पल देखते हैं। इटली तीस साल तक लड़ाई, टेररिज्म, मर्डर, ब्लडशेड इतना था कि गैंग्स ऑफ वासेपुर देख के शर्मा जाए, लेकिन उसके बावजूद इस तीस सालों के अंदर उन्होंने माइकल एंजेलो, लियोनार्डो दा विंची जैसे लोग देखे और उसके साथ रेनेसांस एरा जिसे कहा जाता है वो देखा। क्यों?
देखिए, बात बहुत ही ज्यादा सिंपल सी है। जब आपकी जिंदगी में सफरिंग आती है तो वो आपको टफ बनाती है, आपको और ज्यादा मजबूत बनाती है। लेकिन उसी के साथ साथ यही सफरिंग एकदम ऑपोजिट काम भी करती है। वो आपको सॉफ्ट भी बनाती है, आपको सेंसिटिव भी बनाती है, आपको जेंटल भी बनाती है दूसरों को लेकर। अब देखो उसका मतलब क्या है, बड़े आराम से समझेंगे। एक केस था डिवोर्स का जो काफी एंड एंड वाले मोमेंट तक आ चुका था और अचानक से एक दिन पता चलता है कि उन दोनों ने डिवोर्स करने का डिसीजन जो है वो पूरी तरह से रोक दिया। क्यों, क्या हो गया? तो पता चला कि एक दिन जो थे, जो हस्बैंड भाई साहब थे, वो कुछ तो था उन दोनों के बीच में, कुछ लड़ाई हो रही थी, कुछ टसल हो रही थी, और अचानक से अपने डिप्रेशन के फिट में आके वो रो दिए। हस्बैंड जो था वो अपनी वाइफ का हाथ पकड़ के बस रोने लगा, कुछ नहीं बोल रहा, कुछ भी, बस एक छोटे से बच्चे की तरह सिसक सिसक के सिसक सिसक के रोने लगा। उसकी बीवी ने कभी उसका ये रूप नहीं देखा था, एक ऐसा रूप जहां शायद उसने अपने गार्ड्स को नीचे किया, जहां उसने अपनी कुछ फीलिंग्स और उसके मन में जो बातें चल रही थी ना उसे बाहर निकाला। पेन था, लेकिन उस पेन ने उसे जेंटल बनाया। उसके अंदर जो लड़कों के अंदर एक वो होता है ना, हम तो मर्द हैं, हमें दर्द नहीं होता, ये चीज खत्म हो जाती है जब इंसान सफरिंग पे आता है। उसने जब फाइनली अपने दिल की बात को बाहर निकाला, अपनी प्रॉब्लम्स बताई, उनकी आपस में कई सारी प्रॉब्लम्स उस रात डिस्कस हुई और इवेंचुअली उनके आपस में डिवोर्स लेने का जो डिसीजन था वो पीछे ले लिया। एक किताब लिखी गई थी डॉक्टर पॉल ब्रांड ने, उस किताब का नाम है pain the gift nobody wants. मतलब दर्द एक ऐसा तोहफा होता है जो किसी को नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि जब वो इंडिया में आए थे और उस टाइम पे लेप्रेसी का बहुत बुरा हाल था इंडिया में, तो उस टाइम पे उन्होंने ऑब्जर्व किया कि जिन पेशेंट्स को लेप्रेसी हो जाती थी उनकी सेंसिटिविटी जो होती है ना, वो चीज एकदम खत्म खत्म सी थी। तो कई सारे लोग जो थे उनका पांव कहीं पे जाके पड़ रहा है, उनके हाथ कहीं जाकर के लग रहे हैं, खून निकल रहा है, किसी का पैर जो है आग में जा रहा है, लेकिन उसे पता ही नहीं चल रहा कि उसका पैर आग में है। क्यों? क्योंकि दर्द नहीं हो रहा ना। ये फिजिकल एग्जाम्पल जो है मेंटल एग्जाम्पल पे भी रिलेटेड है। जब आपकी जिंदगी में दर्द होता है तो आपको रियलाइज होता है कि कोई चीज गलत हो रही है और ये चीज आपके साथ नहीं होनी चाहिए। दर्द आपको प्रोटेक्ट करता है, लेकिन उसी के साथ साथ इस दर्द की ना एक और खूबी होती है, एक ऐसी खूबी जो अक्सर हम लोग कभी देख नहीं पाते, उसे कहते हैं पेन ऑल्सो यूनिफाइज अस। क्या मतलब है इसका, बड़े ध्यान से समझिएगा। कई बार जब हम किसी अजनबी के साथ बैठे होते हैं और हम उसके साथ बैठकर बात कर रहे होते हैं तो टॉपिक्स बहुत सारे इंटरेस्टिंग होते हैं। ये बातें, स्पोर्ट्स की बातें, ट्रैवल करने वाली बातें, और ये सारी ये सारी बातों पर उनसे बातचीत होती है। लेकिन, और बहुत ध्यान से सुनिएगा और बिल्कुल ऑनेस्टी के साथ इस बात को सोचिएगा, आपका किसी के साथ एक पर्सनल कनेक्शन कब बना था? जब आपने अच्छी अच्छी बातें एक दूसरे के साथ करते करते हंसी मजाक करी थी, या फिर उस दिन जब आपने अपनी लाइफ की कोई प्रॉब्लम अगले इंसान के साथ शेयर करी थी और तब आपको यह पता चला कि अगले की जिंदगी में भी कुछ तकलीफें हैं जो उसने आपके साथ शेयर करी। ये जो दर्द होता है ना, इसकी एक बड़ी इंटरेस्टिंग क्वालिटी होती है। जब आप अपने दर्द के बारे में बहुत ज्यादा नहीं, मतलब बहुत ज्यादा बताओगे तो लोग आपको रोंदू बुलाने लगेंगे, लेकिन जब आप अपने दर्द के बारे में किसी को बताते हो ना, कोई पेन के बारे में आप किसी को बताते हो, तो वो इंसान ना अप्रिशिएट करता है। उसे ऐसा लगता है कि आप ना उसे अपनी जिंदगी में एक इन्विटेशन दे रहे हो, क्योंकि आप उसके सामने वल्नरेबल हो रहे हो। देखिए, अपनी तकलीफों को किसी के सामने बताने में कोई हर्ज नहीं है। अगर कोई बात आपको तकलीफ दे रही है आप उसे बिल्कुल बताएं। हाँ, अगर आप जिंदगी में सिर्फ और सिर्फ अपनी तकलीफों पे ही ध्यान देते जाएंगे तो इवेंचुअली लोग आपके आसपास रहना अवॉइड करेंगे, क्योंकि उन्हें ऐसा लगेगा कि भैया आपके सामने तो बस आने की देरी होती है, एकदम मनहूस इंसान है, इसके सामने जब जाओ तब प्रॉब्लम प्रॉब्लम प्रॉब्लम। लेकिन अगर आप लिमिट में रहकर अपनी जो प्रॉब्लम्स हैं उसको एकदम रिजर्व करके रखें, या या बड़ी स्पेशल चीज भी होती है, हर किसी के साथ नहीं बांटना है, लेकिन अगर किसी के साथ आपका कनेक्शन है और आप उसके साथ अपनी एक पेन को डिस्कस करते हैं, एक कनेक्शन बनता है और ये कनेक्शन ना बहुत ज़्यादा स्पेशल होता है। अगर बिलीव नहीं होता तो अपनी हर अच्छी दोस्ती को जरा ध्यान से देखो। वो दोस्ती कब बनी थी? किसी अच्छी मेमोरी पे या उस दिन जब आपने अपने दिल के पास की कोई ऐसी चीज जो आपको बहुत हर्ट करती है वो उस इंसान के साथ शेयर करी हो। सोच के देखिएगा, क्योंकि हमारा जो अगला एपिसोड है वो फाइनली इस पेन और सफरिंग से आगे बढ़कर हम लोग चेंज की तरफ जाने वाले हैं। भैया चेंज कैसे लाएं और ये चेंज का प्रोसेस क्या होता है, ठीक है, अगले एपिसोड में आपका इंतजार रहेगा। तो हमारी अभी तक की गाड़ी में हमने इतना समझ लिया कि भैया हमारी लाइफ में अगर हम किसी नेगेटिव चीज में हैं, अगर किसी सफरिंग में हैं, किसी पेन में हैं, तो हमें वहां से बाहर निकलना है। ये जरूरी है क्योंकि वो करने के बाद ही हमें हैप्पीनेस मिलेगी। वहां रह करके तो हैप्पीनेस वैप्पीनेस कुछ अपनी जिंदगी में नहीं आने वाला। तो ठीक है, वहां से बाहर निकलने का प्रोसेस क्या है, सीधे सीधे बताओ भाई, हम तो अभी करने के लिए रेडी हैं। ठीक है जी, स्टेप नंबर वन, हम कई एपिसोड्स पहले इस टॉपिक को डिस्कस कर चुके हैं, इसलिए इस पर दोबारा से हम कोई बहुत लंबी कॉन्वर्सेशन नहीं करेंगे। पहला स्टेप होता है एजुकेशन, यानी समझना कि भैया ये तकलीफ क्यों है। अब हमने इतने लंबे समय से समझ तो लिया है कि ये एक तकलीफ है और हमें इसे चेंज करना है, यानी step number two, determination. Hello जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप पढ़ रहे हैं हावर्ड सी कटलर और द दलाई लामा जी की लिखी किताब द Art Of Happiness की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। तो भैया एजुकेट हमने खुद को कर लिया, अब बात आती है डिटर्मिनेशन की। एग्जाम्पल ले लेते हैं यार, एक सिंपल सिंपल सा, ऐसे हवा हवा में पढ़ने में ना मजा नहीं आता। तो सिंपल एग्जाम्पल है, हमें भैया सिगरेट की आदत है, हमको सिगरेट छोड़नी है। सबसे पहली चीज एजुकेशन यानी लर्निंग। भैया सिगरेट पीना बुरा होता है, सिगरेट पीने से कैंसर जैसी बीमारियां होती हैं, अगर आप मर जाओगे तो आपके चाहने वाले जो होंगे उनको बुरा लगेगा। एजुकेशन, भाई एजुकेशन ही अगर नहीं है, यही नहीं पता कि भाई सिगरेट पीने से कैंसर होता है, तो काय को आदमी सिगरेट छोड़ेगा, सीधी सीधी सी बात। तो भैया अपन को एजुकेट कर लिया अपन ने खुद को। सेकंड स्टेप आता है भाई एक डिटर्मिनेशन अपने अंदर पालना जरूरी है, क्योंकि न जाने आपके अंदर कितनी ही एजुकेशन क्यों ना हो, जब तक आपके अंदर से जेन्युइन एक आवाज नहीं है कि आपको चेंज लाना है आपकी लाइफ में, तब तक कुछ नहीं होने वाला। तो एक बार आपने सोच लिया कि मेरे को सिगरेट छोड़नी है, ठीक है, इसके बाद जो अगला स्टेप आता है वो है एक्शन। एक्शन मतलब आपको सिगरेट नहीं खरीदनी है, नहीं पीनी, अगर है तोड़ के फेंक दो, दोस्त को दे दो, <laughs> नहीं यार दोस्त को मत दो, उसकी हेल्थ क्यों बिगाड़ रहे हैं हम जबरदस्ती में। <laughs> तो भैया सिंपल सी बात है, अगर हमें छोड़नी है तो पहले डिटर्मिनेशन लेना है, उसके बाद एक्शन लेना है। लेकिन ऐसा है ना बॉस, इतना आसान अगर होता तो बुरी आदतों को कोई भी छोड़ देता। इसलिए यहां पर एक बात आती है जिसे कहते हैं अ सेंस ऑफ अर्जेंसी। जनाब सेंस ऑफ अर्जेंसी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जिसके बिना अक्सर बुरी आदतों को नहीं छोड़ा जाता। अब जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आप जब डेडलाइन पास में आती है तब नोटिस किया आपका काम कितनी तेजी से होने लगता है, मतलब भूख प्यास चैन सब छोड़ देते हैं हम लोग, हम बस वो काम के पीछे लग जाते हैं, काम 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 काम। क्यों? क्योंकि वो चीज अर्जेंट है। जब आप किसी बुरी आदत को या इस पेन और सफरिंग को पीछे छोड़ने की कोशिश कर रहे हैं तो आपको ये अर्जेंसी समझना जरूरी है कि आप अपनी जिंदगी का काफी समय उस चीज के पीछे बर्बाद कर चुके हैं।
चलो अगर ये भी मान ले कि आप किसी की यादों में थे तो एक लिमिट तक थे आपने, लेकिन अपनी जिंदगी को काफी लंबे समय से हॉल्ट रखा हुआ है, बहुत समय हमारे ऑलरेडी हाथ से जा चुका है, अब जल्दी से बैक ऑन ट्रैक आना है। ये अर्जेंसी का होना बहुत जरूरी है, क्योंकि जब आपकी जिंदगी में ये अर्जेंसी आएगी तो अपने आप आखिरी स्टेप और वो होता है एफर्ट। देखो यार, डिटर्मिनेशन ले लिया आपने, सिगरेट छोड़ने की ठान भी ली, अर्जेंसी लेकिन जैसी डेवलप होती है ना कि नहीं यार छोड़ना है क्योंकि हेल्थ काफी डिटोरिएट हो गई है, स्टैमिना जो है वो काफी खत्म खत्म सा हो गया है, तो अपने आप एक एफर्ट आने लगती है कि नहीं यार अब ना मैं छोड़ सकता हूँ। इतना आसान नहीं होता। और उसी के लिए हमारा जो एक इंपॉर्टेंट लेसन दलाई लामा जी और हावर्ड जी साथ में बोलते हैं वो ये है, जेन्युइन चेंज समय लगता है। देखो हो सकता है आपने सिगरेट छोड़ दी, एक दिन नहीं पी, दो दिन नहीं पी, पर इसका यह मतलब नहीं है कि सिगरेट छूट गई है। सिगरेट छोड़ना अपने आप में एक चैलेंज होता है और यहाँ पे सिगरेट छोड़ना सिर्फ एक एग्जाम्पल है, कुछ भी हो सकता है। हो सकता है अपने घर से बाहर निकलना छोड़ दिया किसी पेन एंड सफरिंग के चलते, किसी गिल्ट के आते आपके अंदर का सेल्फ कॉन्फिडेंस पूरी तरह से खत्म हो चुका है। जेन्युइन चेंज आने में टाइम लगता है, लेकिन टाइम अपने पास है। क्यों है अपने पास टाइम? क्योंकि पहले भी तो हमने कितना समय बर्बाद कर दिया ना, जाने दिया ना, तो हमारे पास टाइम है। इस दिक्कत में मत बैठना कि भैया अब बस मरने ही वाले हैं परसों नरसों, भाई ऐसी सिचुएशन नहीं है। हमारे पास समय है, हम आराम से भी अपने अंदर वो पॉजिटिव चेंजेस को ला सकते हैं। बस बात इतनी सी है, गिव अप नहीं करना। बीच मझधार में नैया छोड़ के भग जाओगे तो यार फिर तो कोई फायदा नहीं होगा। गिव अप नहीं करना। और लास्ट स्टेप जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसे कहते हैं रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन रखना। देखो यार, मैं सिगरेट छोड़ दूंगा, ये बात कहना कि भैया आज से मेरी सिगरेट छूट गई, अच्छी बात है, थॉट अच्छा है, लेकिन आपको इसके पीछे की रियलिज्म को भी थोड़ा सा साथ में रखना है। आपको इस बात को एक्सेप्ट करना है कि अगर आप एकदम से सिगरेट छोड़ते हैं तो हो सकता है बीच में गलती से आपसे थोड़ा सा कंट्रोल छूट जाए, आप एक आध उठा लें। रियलिस्टिक रखना है टारगेट को, कोई बात नहीं, अपन धीरे धीरे कम कर लेंगे। गलती से एक दिन अगर रिकॉर्ड टूट गया, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कुछ नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, वापस कंट्रोल करना है। इस बार अगर मैंने एक हफ्ता कंट्रोल किया, अगली बार मैं दो हफ्ता कंट्रोल करूंगा। रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन रखनी है। देखो यार, जब हम लोग अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन रखने लगते हैं ना, तो प्रॉब्लम यह है कि एक्सपेक्टेशंस इतनी ज्यादा बड़ी हो जाती हैं कि वो फुलफिल नहीं होती। जब फुलफिल नहीं होती तो हम डिमोटिवेट हो जाते हैं। इसलिए अपनी लाइफ के जो एक्सपेक्टेशंस हैं, जो टारगेट्स हैं, उन्हें थोड़ा थोड़ा करके बढ़ाना है। सीधे से माउंट एवरेस्ट का अगर आपने मतलब जिंदगी में कभी पहाड़ नहीं चढ़ी है और सीधे भैया अब तो मैं माउंट एवरेस्ट चढ़ूंगा, गलत बात है, क्योंकि आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है ना। धीरे धीरे करके हम अलग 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 पहाड़ चढ़ते चढ़ते एक दिन माउंट एवरेस्ट भी चढ़ लेंगे, लेकिन एक्सपेक्टेशंस एकदम रियल रखनी है। नेगेटिव इमोशंस की वैसे तो बहुत सारी वैरायटी होती है, जैसे कि षड्यंत्र रचने की जो हरकतें होती हैं, एरोगेंस यानी किसी के साथ बदतमीजी से बात करना, जेलसी यानी कुड़ना, desire, lust, close mindedness and बहुत सारी ऐसी और। लेकिन कोई डायलॉग होता है ना कि इन सब का बाप कौन है, बाहर निकल के आए, तो वहां पे ना दो खड़े होते हैं, नफरत यानी हेट्रेड और गुस्सा यानी एंगर। अब इन दो को सबसे ज्यादा मेजर इसलिए कंसिडर किया जाता है बिकॉज अगर ये दो आपकी जिंदगी में है, अगर आप नफरत करते हो किसी से, फिर आपको बड़ी जल्दी गुस्सा आ जाता है, तो ये जो बाकी सारे के सारे नेगेटिव इमोशंस है ना, ये मिलके आपकी जिंदगी में इतना डैमेज नहीं कर सकते जितने अकेले ये दो कर सकते हैं। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं हावर्ड सी कटलर और द दलाई लामा जी की लिखी किताब द Art Of Happiness की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे।
हमारे जो राइटर भाई साहब हैं, वो ऐसी किसी साइकेट्रिक ट्रीटमेंट फैसिलिटी में ऐसे गए हुए थे, तो वहाँ पर ना ऐसे दूर से आवाज़ आ रही थी कि मुझे गुस्सा आ रहा है, जम के चिल्लाओ, मुझे मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है, और जम के चिल्लाओ, मुझे मुझे पता चलना चाहिए कि तुम्हें कितना गुस्सा आ रहा है। और वहाँ से उसने और ज़्यादा जम के चिल्ला। देखो मैं उतनी आवाज़ में चिल्ला के आप लोगों को नहीं बता सकता, क्योंकि अगर ऐसा मैंने किया तो सबसे पहले आप लोग अपनी ईयरफोन्स निकालेंगे, स्पीकर्स को ऑफ करेंगे, कान से निकल रहे खून को पोंछेंगे, फिर पहले तो कमेंट्स मुझे गाली देंगे, फिर मेरा एड्रेस ढूंढ के मुझे पीटेंगे, तो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। तो अपन समझ लेते हैं कि वहाँ एक इंसान खड़ा है और वो जम जम के जम जम के जम जम के बस इतना चिल्लाया जा रहा है कि मुझे गुस्सा आ रहा है, मैं नफरत करता हूँ, I hate you, बस चिल्लाए जा रहा है। अब जब ये बात हमारे राइटर भाई साहब ने सुनी तो उन्हें थोड़ा सा डर लग गया कि भैया कौन चिल्ला रहा है। इतने में एक लेडी वहाँ पर आई और उन्होंने कहा कि अरे डरो मत, ये एक्चुअली में एक ट्रीटमेंट है, उनकी थेरेपी चल रही है। ये कैसी थेरेपी चल रही है भाई, मुझे गुस्सा आ रहा है, मैं नफरत करता हूँ। <laughs> तो उन्होंने बताया दरअसल ये एक बहुत इंपॉर्टेंट थेरेपी होती है, बिकॉज़ इससे लोगों के अंदर का वेंटेड एंगर और हेट्रेड बाहर आता है। वेंटेड का मतलब दबा हुआ, वो नहीं होता जो हम अपने अंदर ऐसे दबा कर रखते हैं, खासकर सोसाइटी जो मर्दों को सिखाती है ना कि नहीं नहीं जो भी फीलिंग्स है उसको अपने अंदर दबा के रखो, ऐसे मर्द रोते नहीं है, वो वाली जो बात होती है ना कि आप अपने अंदर दबा कर रख रहे हो इमोशंस को, एकदम निचोड़ के रख रहे हो, वो चीजें बाहर निकालना जरूरी होती हैं। ये उन्हें एक ऐसे ट्रीटमेंट हॉल में पता चला। अब ये जो एंगर और हेट्रेड है ना, हर साइकेट्रिक ट्रीटमेंट में इस पे सबसे ज्यादा फोकस होता है और इनको काउंटर करने के लिए देखो विलन्स तो है मान लिया, लेकिन जहाँ पर भी विलन है वहाँ पे भैया हीरो भी होता है। तो हीरो क्या है यहाँ पे? दो चीजें, पेशेंस और टॉलरेंस। पेशेंस का मतलब सब्र रखना, टॉलरेंस का मतलब अपने अंदर सहने की क्वालिटी को थोड़ा सा बढ़ाना। अब सहने को आप थोड़ा सा कंफ्यूज मत होइएगा कि यहाँ पे कोई आपके खिलाफ अत्याचार किए जा रहा है और आप उसे सह रहे हैं, नहीं। टॉलरेंस का मतलब होता है हर छोटी छोटी चीज को ना ऐसे दिल से नहीं लगा लेते, हर दूसरी तीसरी चीज पे अगर ये गलत है, ये गलत है, ये गलत करते रहोगे ना तो लोग कहीं ना कहीं आपसे एक डिस्टेंस बनाने लगेंगे। जहाँ चीजें गलत होती हैं वहाँ पे आपको ये समझना जरूरी है कि क्या इस लड़ाई को लड़के कोई मतलब है या नहीं। लेकिन एनी how patience और टॉलरेंस को डेवलप करने का जो एक बहुत बड़ा ब्रह्मास्त्र होता है, एक ऐसा कॉन्सेप्ट जो साइकोलॉजिस्ट और साइकेट्रिस्ट न जाने पिछले कितने सालों से लगाते आ रहे हैं, उसे कहते हैं अपने आप को बुरे से बुरे के लिए प्रिपेयर करो। इंग्लिश में इसे कहते हैं prepare yourself for the worst strategy. देखिए जनाब, ऐसा है, इमेजिन करो कि आपकी जिंदगी में अनफॉर्चुनेटली आपका ब्रेकअप हो जाता है। यहाँ पे सिंगल लोग मुझे बहुत गाली दे रहे होंगे, मुझे पता है, <laughs> लेकिन इमेजिन करो कि आप किसी के साथ रिलेशनशिप में हो और आपका उसके साथ ब्रेकअप हो जाता है। प्रॉब्लम ये नहीं होती कि आपका ब्रेकअप हुआ, प्रॉब्लम ये होती है कि ये मुझे छोड़ के चला गया, ये भी लाइक एक वो जो शौक होता है ना कि मैंने तो यार इससे एक्सपेक्ट ही नहीं किया था कि ये ऐसा कर सकता है, ये है प्रॉब्लम। हमारा जो माइंड है ना, अगर किसी चीज को पहले से इसकी एक वो कहते हैं प्रोबेबिलिटी बना चुका है कि ऐसा भी हो सकता है, तो हम ना थोड़े से प्रिपेयर्ड होते हैं। अब जब अपन खुद को बदतर के लिए प्रिपेयर कर लेते हैं, मतलब एकदम ही घटिया गलत जो एकदम सबसे बुरा हो सकता है मेरे साथ, तो जब आपकी लाइफ में छोटी छोटी प्रॉब्लम्स आती है ना, आप तो उसको हँसी हिलने में ऐसे ही निकाल देते हो। आसपास के लोगों को लगने लगता है भाई ये तो कितना पॉजिटिव इंसान है, और जब ऐसे बुरा होता है इसकी लाइफ में तो हँसी मतलब कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, हंसता रहता है जब देखो।
क्यों? क्योंकि आप अपने आप को उससे भी बहुत ज्यादा बुरे के लिए एक्सपेक्टेशंस बना के बैठे थे। और जब आपकी लाइफ में वाकई में कोई बहुत बुरी चीज होती है तो उस टाइम पे आपके माइंड को शॉक नहीं लगता, क्योंकि दिमाग कहता है कि हाँ तो मतलब सोचा तो था, बुरा लगता है। ये नहीं कह रहे कि आपको बुरा नहीं लगना चाहिए, आपको उदास नहीं होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए, और नहीं हो तो वहां ज्यादा प्रॉब्लम की बात है। <laughs> लेकिन अगर आप ऑलरेडी प्रिपेयर्ड थे उस चीज के लिए तो वो शॉक से आप लोग बच जाते हैं। और ये जो शॉक होता है ना, मेनी अ टाइम्स जो नफरत पैदा करता है वो ये शॉक करता है। जो आपको अंदर से गुस्सा आता है ना अगले इंसान के लिए, वो ये शॉक पैदा करता है। तो आपको अपने अंदर पेशेंस और टॉलरेंस को बनाने के लिए एक सिंपल सी चीज करनी है। चीजें सबसे बुरी क्या हो सकती हैं उसके लिए खुद को प्रिपेयर करके रखना है। एक बारी आपकी लाइफ में ये आ गया, धीरे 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 आप अपनी लाइफ में पेशेंट भी हो जाएंगे और आप कहीं ना कहीं हर दूसरी तीसरी चीज में ऐसे कुड़ेंगे नहीं, आपको इरिटेशन नहीं होगी। क्यों? क्योंकि आप इससे भी बदतर के लिए ऑलरेडी प्रिपेयर्ड थे। हमारे इस चैप्टर के एंड होने से पहले और एंजाइटी जैसे टॉपिक पे आने से पहले राइटर ने एक बड़ी खूबसूरत सी बात लिखी है। देखो, जो बुरी इवेंट्स होते हैं ना आपके लाइफ के, जो आपके लिए नेगेटिव होते हैं, किसी से लड़ाई हो गई, किसी ने धोखा दे दिया, उन इवेंट्स को याद रखना यह आपके दिमाग का काम है। लेकिन उस इवेंट से रिलेटेड जो नेगेटिव इमोशन है कि वो इवेंट आप इमेजिन करके नाराज हो रहे हो, गुस्सा हो रहे हो, आप मतलब इरिटेटेड फील कर रहे हो, प्रॉब्लम वहां से होती है। एक नेगेटिव मेमोरी जो होती है वो आपको आपकी लाइफ में एक्सपीरियंस देती है, आपको कुछ सिखाती है, लेकिन उससे वो सीख लेकर हमें आगे बढ़ना है। देखो, इतना आसान नहीं होता, हम रोबोट्स नहीं हैं, हम इंसान हैं, हमारे अंदर फीलिंग्स है, गुस्सा आता है, नॉर्मल है। लेकिन जब हम उस गुस्से से आगे बढ़ते हैं तब एक्चुअली में उन नेगेटिव इवेंट्स का जो एक्सपीरियंस होता है ना वो आपके पास रह जाता है और आप अपनी लाइफ में ग्रो करना शुरू करते हो। चलो भाई, एंगर की भी बात हो गई, नफरत की भी बात हो गई, सबकी बात हो गई। अब टॉपिक आता है सबसे ज्यादा जो एक ऐसा टॉपिक जो हमारी जनरेशन ना मतलब बहुत फेस करती है, एंजाइटी और लो सेल्फ एस्टीम। ये क्या होता है समझेंगे अगले एपिसोड में, आपका इंतजार रहेगा। यार पता है ये वाला जो एपिसोड है ना, इसमें मैं बात करने वाला हूं डायरेक्टली हमारी जनरेशन से, स्पेशली वो जनरेशन जो 1995 के बाद पैदा हुई और बहुत ज्यादा स्पेशली वो जनरेशन जो 2000s में पैदा हुए। सिंपल सी बात है, सोशल मीडिया के कारण हमारी लाइफ में दो सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स क्या हैं जो आ चुकी हैं सोशल मीडिया के कारण। दो सिंपल आंसर्स हैं, पहला है एंजाइटी, दूसरा है self esteem problems. Self esteem पे अपन आएंगे बाद में, पहले हम करेंगे टैकल एंजाइटी, लेकिन उसके पहले हम करेंगे इंट्रोडक्शन। हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं हावर्ड सी कटलर और द दलाई लामा जी की लिखी किताब द Art Of Happiness की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। हाँ जी, तो सबसे पहले नंबर आता है एंजाइटी नाम की इस विडंबना का। एंजाइटी क्या होती है? सिंपल सी भाषा में अगर समझना है, जो चीज हो चुकी है जनरली उससे रिलेटेड एंजाइटी नहीं होती। एंजाइटी होती है उन चीजों से रिलेटेड जो अभी होने वाली है, जो जनरली आपके कंट्रोल में या तो रहती हैं या तो नहीं रहती, लेकिन आप बहुत ज्यादा उस बारे में सोचने लगते हो कि मेरी मीटिंग सही तो जाएगी ना, मतलब इसको सही तो लगेगा ना, ये मना तो नहीं कर देगा, ऐसा तो नहीं होगा, ऐसा तो नहीं होगा। चीज अभी तक हुई नहीं है, लेकिन आपका दिमाग अलग अलग सिनेरियो इमेजिन करने लग जाता है, सिचुएशंस इमेजिन करने लग जाता है। इसको आसान भाषा में नेगेटिव ओवर थिंकिंग भी कहा जाता है। अब ओवर थिंकिंग तो दिया, देखो झूठ नहीं बोलना, ये वर्ड हम सबने सुना और हमको इसका मतलब बहुत साफ साफ पता है, कुछ ज्यादा ही किसी एक टॉपिक पे सोचने लग जाना। अब बात यह है, एंजाइटी तो हो गई, ठीक है भाई, सोल्यूशन क्या है? अब देखो, एंजाइटी का सबसे पहला सोल्यूशन खुद सोल्यूशन है। मतलब क्या है? एंजाइटी का जो रूट कॉज होता है, जो जड़ होती है, उसे कहते हैं प्रॉब्लम। किसी भी विडंबना में जब आप फंसते हैं तो वो जो प्रॉब्लम होती है ना, यही है सबसे बड़ी जड़ कि कोई दिक्कत है, कोई इशू है, कोई तकलीफ है जिसके बारे में आप सोच रहे हो। अब एंजाइटी अक्सर तब होती है जब आप प्रॉब्लम के बारे में ही सोचते जाते हो, सोचते जाते हो, सोचते, यार ठीक है, ठीक है, गाड़ी का टायर बीच रास्ते में फट गया, तुम बीच जंगल में हो, अरे यार गाड़ी का टायर फट गया, अरे यार गाड़ी का टायर फट गया, क्या करें यार, ये तो जगह बहुत खराब है। हाँ भाई ठीक है, ये तो क्वेश्चन में पूछ लिया ना कि जगह खराब है, टायर फट गया है, बीच जंगल में हो, क्या करोगे? सोल्यूशन पे आओ। जैसे ही आपका दिमाग सोल्यूशन पे आता है तो ये हमारा एक इंस्टिंक्ट होता है इंसान होने के नाते कि हम लोग ना कंपैरेटिवली थोड़े से काम हो जाते हैं, थोड़ा सा दिमाग हमारा ना ठंडा हो जाता है, ये एंजाइटी में जाना बंद करता है, क्योंकि दिमाग को भी पता है अगर हमें सोल्यूशन ढूंढना है तो शांत होना जरूरी है। तो पहले तो एंजाइटी को सॉल्व करने के लिए प्रॉब्लम के बारे में सोचना बंद करो, सोल्यूशन के बारे में सोचो। अब मान लो ऐसा है कि भैया प्रॉब्लम ऐसी है जो सॉल्व हो ही नहीं सकती। वो कहते हैं ना कि गाड़ी जो है वो निकल गई स्टेशन से, बात जो है वो हाथ से निकल चुकी। ऐसा नहीं है कि मैं कह रहा हूं नेगेटिव सोचो कि अरे यार मैं तो कुछ कर ही नहीं सकता, अब तो ये प्रॉब्लम सॉल्व ही नहीं होगी। कुछ प्रॉब्लम्स ऐसी होती हैं जो आपके हाथ में ही नहीं होती, आप उसमें कुछ नहीं कर सकते, जो है समय बताएगा। आप कुछ नहीं कर सकते, जो है समय बताएगा। इस बात को खुद के अंदर रिपीट करो कि इस प्रॉब्लम का आप कुछ भी नहीं कर सकते, ये आपके हाथ में ही नहीं है। स्टार्टिंग में थोड़ा सा वियर्ड लगता है, लेकिन कई सारे साइकेट्रिक रिफॉर्म सेंटर्स में ये देखा गया है, जब एक पेशेंट ये बात एक्सेप्ट करना शुरू करता है कि जिस प्रॉब्लम के बारे में वो सोच रहा है वो उसके हाथ में ही नहीं है, वो इस बात को समझ जाता है, वो एक्सेप्ट करने लग जाता है, सडनली एंजाइटी जो है वो काफी नीचे आने लगती है। एंजाइटी को अपनी लाइफ में ज्यादा हल्के में मत लेना, क्योंकि अक्सर हम सभी ने अपनी लाइफ में एंजाइटी महसूस करी है, लेकिन हमने हल्की फुल्की एंजाइटी देखी है। एंजाइटी का एक बहुत ज्यादा घटिया रूप भी होता है। एक ऐसा टाइम जब इंसान you know अपने दिमाग को ऐसे दोनों तरफ से पकड़ के आप अपना सर दबाने की कोशिश करते हो और आप बस ये चाहते हो आपका दिमाग सोचना बंद कर दे। कुछ लोगों को सुनने में वियर्ड लग रहा होगा, किस्मत है आपकी, क्योंकि आपकी जिंदगी में कभी ऐसा समय नहीं आया। लेकिन हाइपर एंजाइटी के जो अलग-अलग डिसऑर्डर्स होते हैं उसमें पेशेंट्स अपने दिमाग को सोचने से रोक नहीं पाते। उनका दिमाग टा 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 करके एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन, दूसरे से तीसरे, अलग-अलग बात को सोचने लग जाता है और हद से ज्यादा ओवरथिंक करने लग जाता है। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आपकी लाइफ में आपको एंजाइटी का छोटा-छोटा प्रॉब्लम्स है, उसको अभी से सॉल्व करने की कोशिश करना शुरू करो। अब इसके बाद बात आती है सेल्फ एस्टीम की। सेल्फ एस्टीम में ध्यान दीजिएगा, मैंने लो सेल्फ एस्टीम अकेले नहीं बोला, क्योंकि सेल्फ एस्टीम के अंदर दोनों भाई होते हैं। एक होता है लो सेल्फ एस्टीम, अरे नहीं यार मुझसे नहीं हो पाएगा, मेरे बस की बात नहीं है यार। इसके बाद आते हैं इनके बड़े भाई, जिसको कहते हैं सेल्फ इन्फ्लेटेड सेल्फ कॉन्फिडेंस। इसका मतलब होता है एक ऐसा कॉन्फिडेंस आपके अंदर आ जाना जो एक्चुअली में आपके अंदर होना नहीं चाहिए, क्योंकि वो कॉन्फिडेंस आपको एरोगेंट बनाने लगता है। वो कहते हैं ना अहंकारी बनाने लगता है आपको, ऐसा लगने लगता है कि अरे मैं ही हूं जो हूं, दुनिया तो ऐसे चीनी कम है। ऐसा नहीं है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है, अगर आपको लो सेल्फ एस्टीम का प्रॉब्लम है, अगर आपको ऐसा लगता है जनरली लाइफ में कि बाकी लोग आपसे ज्यादा बेहतर हैं, तो ऐसे में, और जब आपको ऐसा लगता है कि भैया आप ही हैं दुनिया में जो हैं, बाकी सब तो कुछ नहीं है आपके सामने, ये दोनों सिचुएशंस में दो बातें आपको करनी है। सबसे पहला, आपको अपने साथ ईमानदार रहना है। कई बार हमारे अंदर कई सारी काबिलियत होती है, लेकिन चूँकि हमारे दोस्त खराब हैं, शायद हमारा एनवायरनमेंट खराब है, शायद हमारी अपब्रिंगिंग सही तरीके से नहीं हुई, तो हमें ऐसा लगने लगता है कि हमारे अंदर कोई काबिलियत ही नहीं है। और वहीं पे जब आप ऑनेस्ट रहते हैं खुद के साथ और आप बहुत ज्यादा हवा में उड़ रहे होते हैं, तो एक रूल होता है, इंसान ना खुद से झूठ नहीं बोल पाता। तो जब आप खुद से बात करते हैं तो आपको दूध का दूध और पानी का पानी करने में समय नहीं लगता। कि दोनों की दोनों साइड्स बहुत ज्यादा खराब होती हैं। आपको रहना है मिडिल में। आपको एक ऐसा सेल्फ एस्टीम रखना है जिसमें आपको ये कभी नहीं फील होना चाहिए कि आप लाइफ में कुछ कर नहीं सकते, आप किसी से कम हैं। लेकिन ये भी फीलिंग्स नहीं आनी चाहिए आपके अंदर कि भैया इस दुनिया में सिर्फ एक ही इंसान है सुपरस्टार और वो हूँ मैं। नहीं, सुनने में या बॉलीवुड मूवीज में जरूर ये डायलॉग होता होगा, लेकिन रियल लाइफ में ये आपके लिए बहुत ज्यादा हार्मफुल है। अपनी लाइफ में एंजाइटी और उसी के साथ साथ इस तरह की जो सेल्फ एस्टीम की प्रॉब्लम्स होती है, इनसे बचने के लिए एक वर्ड है मेडिटेशन। सुन के बहुत बोर लगता है, लेकिन इस कॉन्टेक्स्ट में मेडिटेशन का मतलब है खुद के साथ बैठो और खुद से ना बातें करो, रियल बातें करो। मतलब बातें आने जरूरी नहीं है आप जमजम के बातें करो, आँखें बंद करो और बस अपने मन के अंदर खुद से बातें करो, अपनी काबिलियत को देखो, अपने डिस जो ऐसी चीजें हों जो आपकी सही नहीं हो उनके बारे में फोकस करो, लेकिन खुद पे थोड़ा सा ध्यान दो। अब जैसे जैसे हम अपने इन आखिरी एपिसोड्स की तरफ आ चुके हैं, अब हम लोग जानेंगे बेसिक स्पिरिचुअल वैल्यूज के बारे में। बड़े ध्यान से सुनिएगा, मैंने रिलीजियस वैल्यूज नहीं कहा। हम अपने अगले एपिसोड में धार्मिक नहीं बल्कि आत्मिक बातें करेंगे। अब ये सुनने में थोड़ा सा कुछ लोगों को बोरिंग लग सकता है, लेकिन एक्चुअली भी स्पिरिचुअलिस्टिक कॉन्सेप्ट्स जो होते हैं ना बड़े इंटरेस्टिंग होते हैं, बिकॉज इनके थ्रू हम कई बार खुद को जानने का एक डिफरेंट एंगल देखते हैं। आप किसी रिलीजन में मानते हो, नहीं मानते हो, आप भगवान में मानते हो, नहीं मानते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। स्पिरिचुअलिस्टिक वैल्यूज हम सबके अंदर होती है। तो ये वैल्यू क्या है और हमें अपने अंदर झांकना सही तरीके से कैसे चाहिए, इसे हम अपने अगले एपिसोड में जानने वाले हैं। आपका इंतजार रहेगा। His holiness the Dalai Lama, ये कौन से रिलीजन को बिलोंग करते हैं? बुद्धिज्म, राइट? तो अगर मैं दलाई लामा जी से ये सवाल पूछूँ कि भैया बेस्ट रिलीजन कौन सा होता है, तो उनका आंसर क्या होना चाहिए? बुद्धिज्म। और अगर उनका आंसर बुद्धिज्म है, इसका मतलब उनका यह मानना होना चाहिए कि इस पूरी दुनिया को बुद्धिस्ट बन जाना चाहिए। नहीं? हाँ, क्या लगता है? हेलो जी, मेरा नाम है जस्टिन जोसेफ और आप सुन रहे हैं हावर्ड सी कटलर और द दलाई लामा जी की लिखी किताब द Art Of Happiness की book summary on Kuku FM. सुने जो मन चाहे। मैंने पिछले एपिसोड में बार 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 रिपीट करके एंड में बोला था कि ये एपिसोड रिलीजियस नहीं है। उसके बाद भी मैंने शुरुआत रिलीजन के टॉपिक से करी। क्यों? क्योंकि इसका आंसर दलाई लामा जी जब अपनी किसी बात को एक्सप्लेन कर रहे थे तो उन्होंने बड़े क्लियर तरीके से ये बात कही कि मैं एक बुद्धिस्ट मॉन्क हूँ क्योंकि मुझे बुद्धिज्म सबसे ज्यादा सूटेड लगता है मेरे लिए, और कई सारे लोग हैं जो बुद्धिज्म में बिलीव करते हैं। लेकिन अगर हम ये मानना शुरू कर दें कि सब इस दुनिया के जितने भी लोग हैं उनको बुद्धिस्ट बन जाना चाहिए, तो ये गलत बात है।
क्योंकि हर इंसान का अपना एक यूनिक नेचर होता है। और हो सकता है जिस तरीके से मुझे बुद्धिज्म ज्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा हो, किसी को कोई दूसरा रिलीजन इंटरेस्टिंग लगे, हो सकता है किसी को कोई रिलीजन ही इंटरेस्टिंग ना लगे, वो अपनी ही कुछ यूनिक आइडेंटिटी लिए चल रहा है। लेकिन यहाँ पर स्पिरिचुअलिस्टिक वैल्यू की एक बहुत इंटरेस्टिंग क्वालिटी दलाई लामा जी ने हमारे राइटर भाई साहब के सामने रखी, ये कि जब एक इंसान एक स्पिरिचुअल एंगल पे आ जाता है ना, जब वो अपने आप को स्पिरिचुअली काफी डिस्कवर कर लेता है, तो वो ये समझ जाता है ये किसी भी इंसान को ना मैं सही हूं, मैं सही हूं, मेरे तरीके से जियो, ऐसे कभी नहीं बोलना चाहिए। आपको सिर्फ अपनी जिंदगी जीनी चाहिए और आपको खुद में झांकना चाहिए। खुद में कैसे झांकते हैं? मेडिटेशन करते हैं। ये तो हम सभी को पता है कि जितने भी मतलब ये महान गुरु होते हैं, जितने भी महर्षि होते हैं, वो क्या करते थे? मेडिटेशन करते थे। अब ये मेडिटेशन के कारण इंसान जो होता है ना, कई बार अपने अंदर झांक के खुद को पहचानना शुरू कर देता है। और यहां पे दलाई लामा जी जो है वो एक बात पे बहुत ज्यादा फोकस करते हैं। आप जब स्पिरिचुअलिस्टिकली अपने अंदर झांकते हो तो उस टाइम पे खुद को थोड़ा मजबूत करने के लिए या खुद को ज्यादा पॉजिटिव करने के लिए, ज्यादा खुश हो ताकि आप अपनी जिंदगी में आपको पॉजिटिव अफर्मेशंस करने चाहिए। अब पॉजिटिव अफर्मेशंस अक्सर जो मॉन्क्स होते हैं वो मालाएं जप के करते हैं, लेकिन एक सेकंड, मालाएं तो सिख भी जपते हैं, हिंदू भी जपते हैं, भाई अगर हम देखें तो क्रिश्चियंस भी मालाएं जपते हैं, मुसलमान भी मालाएं जपते हैं। ये नॉर्थ से लेके साउथ, ईस्ट से लेके वेस्ट तक ये मालाएं जपने का कॉन्सेप्ट इतना फेमस क्यों है? वेल, सिंपल सी बात है, मालाएं जब भी जपी जाती हैं तो कभी भी हम किसी को गाली नहीं देते, इसका घर भस्म हो जाए, इसका बच्चा मर जाए, इसकी बीवी इसको छोड़ के चली जाए, ऐसा हम कभी नहीं सोचते। जब हम उन मालाओं को जपते हैं तो देयर इज समथिंग पॉजिटिव जो हम लोग सोच रहे हैं, जो हम लोग बोल रहे हैं। और ये बात बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर आप किसी पॉजिटिव बात को बार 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 बोलते हो तो आपका दिमाग उस चीज को रीड करना शुरू करता है। एग्जाम्पल के तौर पे इमेजिन करके देखो कि आपका जो फ्रेंड सर्कल है वो एक टॉक्सिक फ्रेंड सर्कल है, बड़ा नेगेटिव सा है। वो बार बार आपको ना एक लाइन बोलते हैं, अबे तू रहने दे, तेरे से नहीं हो पाएगा, अरे तेरे से तो कभी कुछ नहीं हो पाएगा। ये मजाक की बात नहीं, काफी सारे लोगों की असल लाइफ में ऐसे दोस्त होते हैं। क्या होता है, क्यों ऐसे दोस्तों को टॉक्सिक कहा जाता है? क्योंकि जब ये लोग बार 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 ऐसी बातें करते हैं ना, तो एक्चुअली में आपका दिमाग कभी कभी इस बात को एक्सेप्ट करने लगता है कि यार शायद ना वाकई में मेरे में कोई कमी है, या मैं ना शायद उतना अच्छा नहीं हूं जितने बाकी लोग हैं। क्यों होता है ऐसा? इसका रिलेशन भी उसी अफर्मेशन के साथ है। देखिए, अफर्मेशन पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है। कोई अगर बार बार आपको नेगेटिव बातें करेगा तो आपकी लाइफ में नेगेटिव इफेक्ट होगा। आप बार बार किसी से पॉजिटिव बातें सुनेंगे या फिर आप खुद से पॉजिटिव बातों में बात करेंगे तो आपकी लाइफ में पॉजिटिव इफेक्ट पड़ेगा। अब अगर आप किसी रिलीजन में बिलोंग नहीं करते उसका ये मतलब नहीं कि आप अफर्मेशंस नहीं कर सकते। आप किसी भगवान का नाम मत लीजिए, आप किसी रिलीजन में होने वाली प्रेयर्स मत करिए, लेकिन आप ये तो बोल सकते हैं ना कि आ, मैं मैं कमजोर नहीं हूं, मैं मैं अच्छा इंसान हूं और मैं लोगों की मदद करता हूं। मैं लाइफ में अगर खुद पे बिलीव रखूं तो मैं आगे बढ़ सकता हूं। मैं कमजोर नहीं हूं, मैं अच्छा इंसान हूं। मैं अगर अपनी लाइफ में खुद पे बिलीव रखूं तो मैं आगे बढ़ सकता हूं। मैं अच्छा इंसान हूं। को बार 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 खुद कहते हो ना तो आपका दिमाग स्टार्टिंग में तो ऐसा सोचेगा कि अरे यार ये क्या बार बार बोले, खुद भी सोच, लेकिन इवेंचुअली उसके पॉजिटिव इफेक्ट्स होते हैं। ये बात सिर्फ एक प्रूवन है। कई सारे रिसर्चर्स के दौरान ये देखा गया कि जब कोई इंसान बार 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 पॉजिटिव अफर्मेशंस करता है तो उससे उसकी लाइफ में धीमे धीमे ही सही लेकिन पॉजिटिव चेंजेस आते हैं।
और इसी के साथ साथ चैप्टर को एंड करते हैं एक मेडिटेशन और नेचर ऑफ माइंड के टॉपिक से। देखिए बात बड़ी ही सिंपल सी है, आप कभी भी अपनी लाइफ में अगर ऐसे हर दिन कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, हर दिन नहीं कर सकते तो हफ्ते में दो बार, तीन बार, महीने में कभी एक दो तीन चार बार कर लिया। क्या करना है, शांति से बैठ के ये सोचना है कि आपका दिमाग उस समय क्या सोच रहा है। आप क्या बार बार पॉजिटिव बातें सोचते हो, क्या बार बार नेगेटिव बातें सोचते हो, क्या आपका दिमाग हमेशा पैसा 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 कर रहा है, या फिर कहीं ऐसा तो नहीं कि आप अपनी पूरी की पूरी लाइफ जो है सब कुछ जो है बस मैं तो इसी के लिए हूँ, ये नहीं है तो मेरी जिंदगी में तो कोई मतलब नहीं है। प्रैक्टिकली जब आप अपने दिमाग के साथ बात करते हो ना, थोड़ा शांत हो जाते हो और आप अपने दिमाग में थोड़ा झांकने की कोशिश करते हो, तब आपको रियलाइज होता है कई बार कि आप कुछ नेगेटिव आदतों को अपने साथ रखते हो जो आप कई बार डिटेक्ट भी नहीं कर पाते। नॉर्मली शायद आपकी लाइफ में कोई आके आपको बताएगा भी नहीं, लेकिन जब आप खुद से बात करते हो और थोड़ा सा शांत रहते हो तो आपको रियलाइज होता है कि यार मैं ना ये काम करता हूँ कि काम ना अच्छा काम नहीं है, ये मैं बहुत बार बार करता हूँ, या मैं किसी को बहुत ज्यादा टोकता हूँ, मैं बहुत ज्यादा किसी को ना इरिटेट करने की कोशिश करता हूँ, मैं बार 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 एक चीज करने के लिए किसी को बार बार बोल रहा हूँ। किसी भी तरह की कोई नेगेटिव क्वालिटी अगर आप रिपीटेडली कर रहे हैं, अगर आपके नेचर में, अगर आपके बिहेवियर में आ रहा है, वो चीज इस मेडिटेशन के दौरान आपके सामने आती है। मेरा बस इतना कहना है, इस किताब में हावर्ड जी ने और दलाई लामा जी ने जो ये कॉन्वर्सेशन करी है ना, वाकई में it's like a gem, it's a freaking diamond यार। मतलब कैसे एक आदमी जो एक साइकियाट्रिस्ट है, वेस्टर्न एरिया से आता है, वो एक ईस्टर्न इन्फ्लुएंस में पले बड़े इंसान से मिलता है जो एक जाने माने मॉन्क है, और दोनों मिलकर एक बिना लड़े, बिना ये कहे कि मैं सही नहीं तुम सही वाली जो भी कॉन्सेप्ट्स होती हैं उनसे हटके एक ऐसी कॉन्वर्सेशन करते हैं जहां पर हमें हैप्पीनेस से ज्यादा लाइफ की प्रॉब्लम्स को डील करके हैप्पी कैसे हो सकते हैं इस बारे में बात करिए। अब इन्हीं के साथ अगर आपने इसके पहले मेरी जो अलग अलग किताबों की मैंने समरीज करी, अगर आपने वो सुना हो तो आपको पता है जी एक ट्रेंड तो हमारे यहाँ पे है। हमारे यहाँ पे होता है एक कंक्लूडिंग एपिसोड जिसके अंदर मैं दो या तीन ऐसे पॉइंट्स।